Hello friends, welcome to our channel complete study. आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं रिमूव द डेसिमल टॉपिक, यानी कि डेसिमल को कैसे हटाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number one. Question start करने से पहले कुछ बेसिक बातें देखते हैं। जैसे कि हमें डिवाइड करना हो पाँच को दो से, तो कितना आंसर आएगा? इसको डिवाइड करके देखो, यहाँ पर पाँच को डिवाइड करना है दो से, तो ये जाएगा दो पर, नीचे आएगा चार, माइनस करेंगे तो एक शेष बचेगा। फिर क्या करेंगे, यहाँ पर दशमलव लगा देंगे। दशमलव लगाने के बाद एक जीरो उतर कर आती है। अब ये जाएगा पाँच पर, यानी कि दो पाँच दस। अब इसको माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, यानी कि ये कंप्लीट डिवाइड हो गया है। तो इसको डिवाइड किया तो कितना आंसर आया, दो पॉइंट पाँच। अब अगर हमें ये बोले कि इस दशमलव को हमें भिन्न में कन्वर्ट करना है तो कैसे करेंगे, इसी को बोलता है कि दशमलव को हटाएंगे तो कितना आंसर आएगा। तो ये आना चाहिए पाँच बटे दो। अब ये कैसे आता है वो सीखते हैं। आपको दो पॉइंट पाँच को भिन्न में कन्वर्ट करना है, यानी कि दशमलव इसका हमें हटाना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर जो दशमलव है उसको भूल जाओ। अगर यहाँ पर दशमलव नहीं होता तो संख्या कितनी होती, पच्चीस। डिवाइड में अब दशमलव है उसकी जगह आपको लिखना है एक, और दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक अंक है, तो जितने भी अंक हों उतनी ही जीरो लगानी है। तो एक अंक है तो एक जीरो लगा देंगे। अब ये किससे कैंसिल हो जाएगा, पाँच से, तो पाँच से कैंसिल कर लो इसको, तो ये जाएगा पाँच पर और ये जाएगा दो पर, यानी कि पाँच दूनी दस। तो कितना आंसर आया है, पाँच बटा दो। तो यही आंसर था भिन्न में। तो इसको ऐसे हम दशमलव को हटाएंगे। तो अब चलते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन, अगर यहाँ पर दशमलव नहीं होता तो कितनी संख्या होती है, जीरो तीन। अब नीचे क्या करना है, दशमलव की जगह आपको लिखना है एक, और दशमलव के बाद कितने अंक है, एक अंक है, तो एक जीरो लगा देंगे। जीरो तीन का मतलब ये क्या है, ये तीन है, तो तीन बटा दस ये इसका आंसर होगा। अब यहाँ पर देखते हैं दशमलव सत्तर, अगर यहाँ पर दशमलव नहीं होता तो कितना होता, सत्तर। डिवाइड में दशमलव की जगह आपको लिखना है एक, और दशमलव के बाद कितने अंक है, दो अंक है, एक तो सात है एक जीरो है, यानी कि दो अंक है, तो यहाँ पर दो जीरो लगा देंगे। तो ये दो जीरो लगा दी, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगी, आंसर आएगा यहाँ से सात बटा दस। दशमलव सात जीरो है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं zero point seven zero. Question number three, zero point three two, अगर यहाँ पर ये दशमलव नहीं होता तो संख्या कितनी बन जाती, बत्तीस। डिवाइड में दशमलव की जगह लिखना है एक, दशमलव के बाद कितने अंक हैं, दो, तो दो जीरो लगा देंगे यहाँ पर, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इसको कैंसिल करना चाहो तो कैंसिल भी कर सकते हो, चार से ये कैंसिल हो जाएगा, चार आठ बत्तीस और चार से कैंसिल करेंगे तो पच्चीस पर जाएगा, यानी कि आठ बटा पच्चीस इसका आंसर आएगा। इसको डिवाइड करोगे आठ को अगर पच्चीस से तो ये जीरो पॉइंट तीन दो आएगा। इसको डिवाइड करके भी देख सकते हो। सबसे पहले जीरो पे जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, जीरो पर जाएगा तो आठ ही बचेगा, यानी कि दशमलव लगाना पड़ेगा, फिर ये हो जाएगा अस्सी। अब ये जाएगा पच्चीस तिया पिचहत्तर, इसको माइनस करेंगे तो पाँच बचेगा, दशमलव लगा रखा है तो एक जीरो आ जाएगी। अब ये जाएगा दो पर, पच्चीस दूनी पचास, पूरा पूरा डिवाइड हो गया तो आंसर कितना आया जीरो पॉइंट तीन दो। तो इसी को हमने कन्वर्ट करके आठ बटा पच्चीस लिखा है। क्वेश्चन नंबर फोर, अगर यहाँ पर दशमलव नहीं होता तो संख्या होती चौरासी, दशमलव की जगह एक लिखना है, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लगा देंगे, चार से कैंसिल भी हो जाएगा, कैंसिल करके भी इसको लिख सकते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। अगर यहाँ पर ये डेसिमल नहीं होता तो संख्या होती उनहत्तर, उनहत्तर और डिवाइड में दशमलव की जगह एक और इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लगा देंगे। अब यहाँ पर देखो अगर ये डेसिमल नहीं होता तो संख्या होती नाइन्टी फोर, डिवाइड में दशमलव की जगह एक, इसके बाद अंक हैं दो, तो दो जीरो लगा देंगे। यहाँ पर दशमलव नहीं होता तो होती संख्या पैंतालीस और डिवाइड में दशमलव की जगह एक और इसके बाद अंक कितने हैं दो। यहाँ पर पॉइंट को हटा दो एक बार तो ये होगी संख्या अट्ठानवे और डिवाइड में दशमलव की जगह एक, अंक कितने हैं बाद में इसके दो, तो दो जीरो लगा देंगे। यहाँ पर ये दशमलव नहीं होता तो संख्या कितनी होती बावन, डिवाइड में दशमलव की जगह एक और इसके बाद अंक कितने हैं दशमलव के बाद एक, तो एक जीरो लगा देंगे। यहाँ पर देखो डेसिमल नहीं होता तो ये होती दो सौ छियानवे, डिवाइड में डेसिमल की जगह एक लिखना है, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लगा देंगे। और यहाँ पर संख्या देखो अगर डेसिमल नहीं होता तो ये होती दो हज़ार आठ सौ चौहत्तर, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद अंक है तीन, तो तीन जीरो लगा देंगे। ये इसका आंसर होगा, इसको कैंसिल करते जाना। अब यहाँ पर देखो ये दशमलव नहीं होता तो संख्या होती तीन सौ उनसठ, डिवाइड में दशमलव की जगह एक, इसके बाद अंक कितनी है एक, तो एक जीरो लग जाएगी। ये हो जाएगी छत्तीस हज़ार आठ सौ सतानवे, दशमलव की जगह एक, इसके बाद अंक कितने हैं ये चार, तो चार जीरो यहाँ पर लग जाएंगे। यहाँ पर अगर दशमलव नहीं होता तो आठ सौ उनसठ और दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद दो अंक हैं तो दो जीरो लग जाएंगी। पंद्रह में ये हो जाएगी छः हज़ार आठ सौ अठहत्तर, दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक है तीन, तो तीन जीरो लगा देंगे। यहाँ पर ये दशमलव नहीं होता तो संख्या होती सात हज़ार छः सौ चौरासी, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक है एक, तो एक जीरो लग जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संख्या कितनी होती अड़तालीस, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लग जाएंगी। यहाँ पर ये संख्या होगी पिचहत्तर, दशमलव की जगह एक, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लग जाएंगी। पच्चीस से कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल करके दिखा देता हूँ, पच्चीस तिया पिचहत्तर और पच्चीस चौका सौ, तो तीन बटा चार आएगा। इसको सोल्व करेंगे तो उनतीस और नीचे कितना आएगा दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक है दो, तो दो जीरो लग जाएंगी। यहाँ पर ये सेवेंटी नाइन डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद दो अंक है तो दो जीरो लग जाएंगे। यहाँ पर ये हो जाएगा, दशमलव को हटाएंगे तो छः सौ उनासी और डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक और इसके बाद अंक है दो, तो दो जीरो लग जाएंगी। यहाँ पर नौ सौ अस्सी दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक है दो तो दो जीरो लग जाएंगी। ये हो जाएगा एक सौ उनहत्तर डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लग जाएंगी। यहाँ पर ये चार सौ सैंतालीस दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक है एक, तो एक जीरो लग जाएगी। यहाँ पर ये हो जाएगी छः हज़ार पाँच सौ सतासी डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लग जाएंगी। ये हो जाएगा दो सौ सतासी डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लग जाएंगे। यहाँ पर हो जाएगा सात हज़ार छः सौ चौबीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लग जाएंगे। यहाँ पर ये हो जाएगा आठ हज़ार पाँच सौ अड़तालीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो दो जीरो लग जाएंगे। ये इसका आंसर हो जाएगा। इसको कैंसिल करते भी जाना। अब चलते हैं ट्वेंटी नाइन पर। संख्या कितनी हो जाएगी तिहत्तर छियासी डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक है दो, तो दो जीरो लग जाएंगी। ये हो जाएगी अठारह सौ पैंतालीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक दो है तो दो जीरो लग जाएगी। यहाँ पर सैंतालीस सैंतालीस दशमलव की जगह पर एक और इसके बाद अंक है दो, तो दो जीरो लगेंगी। उनतालीस सौ अट्ठावन दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक है दो, तो दो जीरो। सोलह सौ अट्ठानवे दशमलव की जगह पर एक और इसके बाद अंक है दो, तो दो जीरो लग जाएगी। चार सौ सड़सठ डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक दो है तो दो जीरो लगेंगी। छत्तीस सौ सतासी डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक दो है तो दो जीरो लगेगी। अट्ठाईस सौ छप्पन दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक दो है। सत्ताईस सौ सड़सठ डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद दो अंक हैं। सत्तावन सौ अट्ठानवे डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद दो अंक है तो दो जीरो। उनतीस सौ नौ डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद दो अंक हैं तो दो जीरो। उनतीस सौ अट्ठावन डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद दो अंक है तो दो जीरो। इनको कैंसिल भी करते रहना। अब चलते हैं फोर्टी वन पर। चौंतीस हज़ार नौ सौ सतासी डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक कितने हैं तीन, तो तीन जीरो लगेंगी। यहाँ पर ये हो जाएगा चार सौ सड़सठ आठ सौ पिचहत्तर, ये संख्या थी ऊपर, और डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक लिखेंगे, इसके बाद अंक है तीन, तो तीन जीरो लगा देंगे, ये इसका आंसर होगा। यहाँ पर ये दो सौ छप्पन और फिर है तीन सौ सड़सठ डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक तीन है तो तीन जीरो लगेंगी। यहाँ पर चार सौ सत्तावन आठ सौ उनासी डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो।
तैतालीस हज़ार चार सौ छिहत्तर डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। तीन सौ चौबीस छः सौ अठहत्तर डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। दो सौ छियासी पाँच सौ अठहत्तर डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। दो सौ पैंतालीस चार सौ सड़सठ डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। दो सौ तेईस तीन सौ चौबीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। दो सौ तेरह तीन सौ तैतालीस डिवाइड में एक और इसके बाद अंक है तीन। चार सौ पचपन तीन सौ पैंतालीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद अंक है तीन तो तीन जीरो। चार सौ छप्पन सात सौ अट्ठावन डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। फिफ्टी थ्री नौ हज़ार तीन सौ छियालीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तीन जीरो। छः हज़ार तीन सौ सैंतालीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। सात हज़ार पाँच सौ तैंतालीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, इसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। सात हज़ार नौ सौ सतासी डिवाइड में एक और उसके बाद तीन जीरो। आठ हज़ार सात सौ चौवन दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। चार हज़ार तीन सौ सैंतालीस दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद तीन अंक है तो तीन जीरो। तीन हज़ार नौ सौ अड़सठ फिर एक और इसके बाद अंक है तीन तो तीन जीरो। नौ हज़ार चार सौ सैंतीस डिवाइड में एक और उसके बाद अंक है तीन यानी कि तीन जीरो। पैंसठ छत्तीस और ये सत्तावन। डेसिमल की जगह एक, उसके बाद अंक है चार तो चार जीरो लगाएंगे यहाँ पर। ये पैंसठ छियासठ चवालीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद अंक है चार तो चार जीरो लगेंगे यहाँ पर। और ये छियालीस छब्बीस चौंतीस डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार अंक है तो चार जीरो। सड़सठ छः सौ छियासी डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार अंक है तो चार जीरो। सिक्सटी फाइव पैंसठ सड़सठ नवासी डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद अंक है यहाँ पर चार, तो चार जीरो, तिरपन पैंतालीस सड़सठ, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद अंक है चार, तो चार जीरो, यहाँ पर पिचहत्तर पैंतालीस सतहत्तर, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार अंक है तो चार जीरो, तेईस तेईस चवालीस, डिवाइड में एक, उसके बाद अंक चार है तो चार जीरो, चौरानवे तिरपन तैतालीस, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार जीरो, तो चार जीरो लगा दिए, चार अंक थे, इनको कैंसिल करते रहना, किसी से कैंसिल होता हो तो। उनासी उनतालीस अड़सठ, दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार अंक है तो चार जीरो, छियालीस नवासी पिचहत्तर, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार अंक है तो चार जीरो, पिचपन छत्तीस नवासी एक चार जीरो सेवेंटी थ्री, अठहत्तर पच्चीस अठहत्तर, डिवाइड में एक, उसके बाद चार जीरो, यहाँ पर eighty eight thirty two sixty seven, divide में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार अंक तो चार जीरो, पैंतालीस अड़तीस सतहत्तर, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार अंक है तो चार जीरो, पिचहत्तर तिरसठ पैंतालीस, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, उसके बाद चार अंक है तो चार जीरो, अस्सी चौंतीस तैतालीस, डिवाइड में एक और चार अंक है तो चार जीरो, सतानवे पिचासी चौंतीस, डिवाइड में एक, चार अंक है तो चार जीरो, बत्तीस अड़तालीस चौरानवे, डिवाइड में एक, इसके बाद चार अंक है तो चार जीरो, अट्ठावन चौबीस जीरो सात, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक, चार अंक हैं चार जीरो, एट्टी वन। अब यहाँ पर देखो नीचे भी डेसिमल है और ऊपर भी डेसिमल है, तो कैसे हटाएंगे? एक को देखते हैं बिल्कुल बेसिक से, उसके बाद डायरेक्ट तरीका देखेंगे। ऊपर देखो जीरो जीरो लगा सकता हूँ, उसके आगे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, तो जीरो पॉइंट तीन छः सात और नीचे है जीरो पॉइंट तीन चार पाँच। तो पहले ऊपर वाले का हम डेसिमल हटाते हैं, तो ऊपर संख्या कितनी होगी, अगर डेसिमल को भूल जाऊँ तो तीन सौ सड़सठ और डिवाइड में डेसिमल की जगह पर एक, उसके बाद अंक है तीन, तो तीन जीरो लगा देते हैं। अब नीचे था मल्टीप्लाई में करके लिखेंगे, नीचे जीरो पॉइंट तीन चार पाँच है, तो अगर पॉइंट को भूल जाऊँ तो संख्या बनेगी तीन सौ पैंतालीस, और फिर डिवाइड में, तो वो डिवाइड में आएगा, वो अब ऊपर चला जाएगा। कितना आएगा, डेसिमल की जगह एक और उसके बाद अंक है तीन, तो तीन जीरो। देखो यहाँ पर भी हज़ार है, यहाँ पर भी हज़ार, कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचेगा कितना, तीन सौ सड़सठ और यहाँ पर तीन सौ पैंतालीस। तो ये इसका आंसर होगा। ये था इसका बिल्कुल बेसिक तरीका। हम इसको कैसे सोल्व करेंगे, हमें सबसे पहले ये देखना कि डेसिमल के बाद अंक गिनेंगे यहाँ पर, तो ऊपर अंक कितने हैं तीन और नीचे अंक कितने हैं तीन। तो अगर डेसिमल के बाद अंक बराबर हो तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो जाता है। अगर अंक बराबर नहीं होंगे तो हमें अंक बराबर करने पड़ेंगे, जीरो लगा के हम बराबर कर सकते हैं। तो यहाँ पर तो बराबर है ही, यहाँ पर तीन है और यहाँ पर भी तीन है, तो डायरेक्ट डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो जाएगा, ऊपर बचेगा तीन सौ सड़सठ और नीचे बचेगा तीन सौ पैंतालीस। अगले वाले में देखो, इसमें अच्छे से समझ पाओगे। डेसिमल कहाँ पर है, ये रहा, इसके बाद अंक कितने हैं एक, ये रहा डेसिमल, इसके बाद अंक कितने हैं दो। तो डेसिमल के बाद तो अंक बराबर है नहीं, यहाँ पर दो है और यहाँ पर एक है, तो बराबर करना पड़ेगा। बराबर कैसे कर सकते हैं, ऊपर भी डेसिमल के बाद दो अंक बना लेते हैं। दो अंक कैसे बनाएंगे, यहाँ पर एक जीरो लगा देता हूँ। अब देखो डेसिमल के बाद दो अंक है और यहाँ पर भी डेसिमल के बाद दो अंक है, तो डायरेक्ट डेसिमल से डेसिमल अब कैंसिल हो जाएगा क्योंकि इसके बाद अंक बराबर है। ऊपर संख्या कितनी बच जाएगी, छत्तीस सौ साठ और नीचे चार सौ छियालीस। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इसको कैंसिल कर लेना। और एट्टी थ्री ये रहा डेसिमल, इसके बाद अंक कितने हैं दो, ये डेसिमल है, इसके बाद अंक कितने हैं दो, तो डेसिमल के बाद अंकों की संख्या बराबर है, तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो जाएगा, ऊपर बचेगा सात सौ नवासी और नीचे पैंतालीस सौ छः। एट्टी फोर यहाँ पर डेसिमल के बाद अंक कितने हैं एक, और यहाँ पर डेसिमल के बाद अंक कितने हैं तीन, तो डेसिमल के बाद अंक बराबर करने पड़ेंगे, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर एक है, तो यहाँ पर भी तीन बना लेते हैं, यानी कि मैं दो जीरो लगा देता हूँ यहाँ पर। अब देखो डेसिमल के बाद तीन अंक है यहाँ पर भी और नीचे भी तीन अंक है, तो अब डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो जाएगा, ऊपर संख्या कितनी बचेगी सतासी सौ और नीचे कितनी है बारह हजार सात सौ नवासी। अब चलते हैं एट्टी फाइव पर। डेसिमल के बाद अंक है एक, यहाँ पर अंक है दो, तो यहाँ पर भी दो बना लेते हैं, एक जीरो लगा दी। अब इसमें क्या हुआ कि डेसिमल की संख्या यहाँ पर एक जीरो लगा देते हैं, तो अब डेसिमल की संख्या बराबर हो जाएगी, ऊपर भी डेसिमल के बाद दो अंक है, नीचे भी दो अंक है, तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, ऊपर बचेगा चार सौ चालीस, नीचे तीन सौ चौदह। नेक्स्ट में क्या है, डेसिमल के बाद दो अंक है, यहाँ पर डेसिमल के बाद एक अंक है, तो अंकों की संख्या बराबर करनी है, तो यहाँ पर जीरो लगा देता हूँ। अब डेसिमल के बाद दो दो अंक हो गए ऊपर नीचे, तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, ऊपर बचेगा सात सौ नवासी और नीचे बारह सौ तीस।
एट्टी सेवन, यहाँ पर डेसिमल के बाद दो अंक हैं, नीचे भी दो अंक हैं, तो डायरेक्ट डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, ऊपर कितना होगा बारह हज़ार तीन सौ चौंतीस और नीचे चार सौ चौंतीस। एट्टी एट, डेसिमल के बाद एक अंक है ऊपर और नीचे है डेसिमल के बाद तीन अंक, तो ऊपर भी तीन अंक बनाने पड़ेंगे, तो दो जीरो लगा देता हूँ यहाँ पर। अब डेसिमल के बाद अंकों की संख्या बराबर है ऊपर नीचे, तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, ऊपर हो जाएगा छियासी हज़ार चार सौ डिवाइड में चार हज़ार तीन सौ छियालीस। एट्टी नाइन, डेसिमल के बाद यहाँ पर एक अंक है और नीचे डेसिमल के बाद दो अंक है, तो यहाँ पर एक जीरो लगा देता हूँ। अब डेसिमल के बाद दो अंक हैं, नीचे भी और ऊपर भी, तो अब डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ तैंतालीस और पचास, नीचे है एक सौ साठ। नाइन्टी, डेसिमल के बाद दो अंक है और नीचे है डेसिमल के बाद चार अंक, तो यहाँ पर दो जीरो लगा देते हैं। अब डेसिमल की संख्या ऊपर चार है, नीचे भी चार है, तो बराबर है, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, ऊपर ये हो जाएगा पिचहत्तर हज़ार छः सौ डिवाइड में पचपन हज़ार छः सौ अठहत्तर। नाइन्टी वन, डेसिमल के बाद एक अंक है और नीचे है डेसिमल के बाद तीन अंक, तो अंकों की संख्या बराबर करनी है तो ऊपर दो जीरो लगा देते हैं। अब ऊपर भी तीन अंक है और नीचे भी तीन अंक है डेसिमल के बाद, तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, ऊपर ये हो जाएगा छः हज़ार छः सौ डिवाइड में बारह हज़ार पाँच सौ तैंतालीस। नाइन्टी टू, डेसिमल के बाद एक अंक है और यहाँ पर डेसिमल के बाद कितने अंक है तीन, तो ऊपर भी अंक तीन बनाने पड़ेंगे तो दो जीरो लगा देते हैं। अब ऊपर भी डेसिमल के बाद तीन अंक है, नीचे भी तीन अंक है, तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, ऊपर संख्या कितनी है तेईस हज़ार छः सौ और नीचे कितनी है जीरो चौदह, यानी कि ये चौदह ही है, तो ये हमारा आंसर होगा। अब चलते हैं नाइन्टी थ्री पर। डेसिमल के बाद दो अंक है, यहाँ पर डेसिमल के बाद तीन अंक है, तो यहाँ पर जीरो लगा देते हैं। अब डेसिमल के बाद तीन अंक है, नीचे भी तीन अंक है, तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, संख्या आ जाएगी आठ हज़ार तीन सौ पचास डिवाइड में छः हज़ार आठ सौ छिहत्तर। नाइन्टी फोर, डेसिमल के बाद दो अंक है ऊपर, नीचे भी दो अंक है, तो बराबर है, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, छब्बीस सौ पैंतालीस डिवाइड में चौंतीस सौ चौवन। नाइन्टी फाइव, डेसिमल के बाद एक अंक है और यहाँ पर डेसिमल के बाद दो अंक है, तो यहाँ पर जीरो लगा देते हैं। अब डेसिमल के बाद अंकों की संख्या बराबर है, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, आंसर आएगा पचपन सौ तीस डिवाइड में सैंतालीस सौ छिहत्तर। नाइन्टी सिक्स, डेसिमल के बाद तीन अंक है, यहाँ पर एक अंक है, तो दो जीरो लगा देते हैं। अब डेसिमल के बाद अंकों की संख्या बराबर है, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, दो हज़ार चार सौ अड़सठ डिवाइड में ये कितना हो जाएगा एक लाख चौबीस हज़ार तीन सौ, एक लाख चौबीस हज़ार तीन सौ। नाइन्टी सेवन, डेसिमल के बाद एक अंक है, यहाँ पर डेसिमल के बाद दो अंक है, तो एक जीरो लगा देते हैं। अब अंकों की संख्या बराबर है डेसिमल के बाद, तो आंसर होगा तेईस सौ साठ डिवाइड में तेरह सौ सत्तावन।
नाइन्टी एट, डेसिमल के बाद दो अंक है, यहाँ पर डेसिमल के बाद एक अंक है तो यहाँ पर जीरो लगा देते हैं। अब डेसिमल के बाद अंकों की संख्या बराबर है तो कैंसिल, ऊपर आएगा पैंतालीस सौ पैंतीस डिवाइड में छिहत्तर सौ बीस। नाइन्टी नाइन, डेसिमल डेसिमल के बाद है चार अंक और नीचे है तीन अंक तो एक जीरो लगा देते हैं। अब यहाँ पर भी चार अंक है और ऊपर भी चार अंक है, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, आंसर आएगा ये पिचपन, पैंतीस और चौंतीस डिवाइड में छब्बीस जीरो आठ सौ बीस, छब्बीस आठ सौ बीस, ठीक है। हंड्रेड, डेसिमल के बाद एक अंक है, डेसिमल के बाद तीन अंक है तो दो जीरो लगानी पड़ेंगी। अब बराबर है डेसिमल के बाद अंकों की संख्या, तो डेसिमल से डेसिमल कैंसिल, ऊपर बचेगा चौबीस सौ और नीचे सात हजार तीन सौ तैतालीस, एक सौ एक। अब आगे हैं बार वाले क्वेश्चन। इस बार का मतलब क्या है कि सेवेंटी थ्री रिपीट हो रखा है। जैसे कि एग्जांपल लेके देखते हैं, हम डिवाइड करते हैं अठारह को, अठारह को नहीं करते हैं, तीन वाला एग्जांपल लेते हैं कोई, तो डिवाइड करते हैं बीस से, बीस को करते हैं तीन से डिवाइड। अगर हमें बीस को तीन से डिवाइड करना हो तो आंसर कितना आएगा वो लिख रहे हैं। तो ये जाएगा छः पर, तीन छः के अठारह, बचेगा कितना दो। अब तो डिवाइड हो नहीं रहा तो यहाँ पर दशमलव लगाना पड़ेगा। दशमलव लगाने के बाद एक जीरो उतर कर आती है। अब ये कितने पे जाएगा, छः पर जाएगा, तीन छः के अठारह, बचा कितना दो। डेसिमल लगा रखा है तो एक जीरो आ जाएगी, तीन छः के अठारह, बचेगा कितना दो, फिर जीरो आ जाएगी, फिर कितने पे जाएगा छः पर, फिर कितना आएगा तीन छः के अठारह, फिर बचेगी दो। तो ये कभी भी खत्म नहीं होगा, ये चलता ही जाएगा। हर बार दो से बचेगा, जीरो आएगी, फिर छः पर जाएगा अठारह, फिर दो बचेगा। तो ये सीरीज चलती जाएगी, कहीं भी नहीं रुकेगी। <clears throat> इसका मतलब यहाँ पर क्या है, जो भागफल हमारा उसमें ये छः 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 आता ही रहेगा। तो इसी चीज़ को हम क्या लिख सकते हैं, देखो छः रिपीट हो रखा है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि छः पॉइंट, पॉइंट के बाद ये छः रिपीट हो रखा है, तो इसी रिपीट को हम लिख देंगे कि छः के ऊपर बार है। तो इस बार का मतलब क्या हो जाएगा कि ये जिसके ऊपर बार लगा हो उसका मतलब है कि वो संख्या रिपीट हो रखी है बार बार। अब यहाँ पर देखो, यानी कि इसको मैं क्या लिखूंगा, छः पॉइंट छः और इसके ऊपर बार, तो ये छः रिपीट हो रखा है बार बार। अगर किसी संख्या के ऊपर जीरो पॉइंट चार इसके ऊपर बार लगा दूं तो इसका मतलब क्या है कि जीरो पॉइंट, पॉइंट के बाद चार है और उसके ऊपर बार है, यानी कि चार रिपीट हो रखा है बार बार, और कहीं भी ये रुकेगा नहीं, ये चलता ही जाएगा। इसका मतलब ये है। अगर जीरो पॉइंट पैंतीस और इसके ऊपर बार लगा दूं, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जीरो पॉइंट पैंतीस के ऊपर बार है दोनों के ऊपर, यानी कि ये पैंतीस रिपीट हो रखा है बार बार, पैंतीस पैंतीस पैंतीस, ये आता ही रहेगा, कहीं भी नहीं रुकेगा।
अगर हम इसको ऐसे लिखें कि जीरो पॉइंट सात चार चार के ऊपर बार लगा दें, इसका मतलब क्या है कि जीरो पॉइंट सात, सात के ऊपर तो बार नहीं है, यानी कि सात तो एक बार आएगा। उसके बाद है चार, चार के ऊपर बार है, इसका मतलब चार रिपीट हो रखा है, ये ऐसे चलता जाएगा। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। अगर ऐसे दे रखा हो कि जीरो पॉइंट छः इसके ऊपर बारह है और फिर पाँच आ जाए, तो इसका मतलब क्या है कि देखो जीरो पॉइंट छः के ऊपर बारह है तो छः रिपीट हो रखा बार बार, लेकिन उसके आगे पाँच है, तो ऐसा तो कोई केस बनेगा ही नहीं, यानी कि ये गलत है, ऐसा नहीं आएगा कभी भी। पहले बार दे रखा हो फिर बार नहीं दे रखा हो तो ऐसा कभी नहीं आएगा। पहले बिना बार वाली संख्या आएगी, उसके बाद बार वाली संख्या आएगी, क्योंकि वो रिपीट हो रखी है। तो समझ आ गया होगा ये केस क्यों नहीं बनेगा। बाकी सारे केस बन सकते हैं। तो अब चलते हैं क्वेश्चन पर। 101, 73, इसके ऊपर बार है। अब इसको हम हटाते कैसे हैं वो और देख लेते हैं। सर मैं यहाँ पर समझा देता हूँ। हमें डिवाइड करना हो 10 को 3 से, 10 को नहीं 1 को डिवाइड करो 3 से, 1 को डिवाइड करना हो हमें 3 से, तो ये होगा 0 पे जाएगा पहले, फिर दशमलव, फिर 10 बन जाएगा ये, फिर 3 पर जाएगा, 3 तिया 9, फिर 1 बचेगा, फिर दशमलव लगे, दशमलव तो लगा हुआ है, फिर 0 आएगी, तो ये बार बार 3 आता रहेगा, 0.333। इसका मतलब क्या है कि 0.3 के ऊपर ये बार है। बार को कैसे हटाते हैं, 0 पॉइंट पहले लिखेंगे हम संख्या, कितनी संख्या ऊपर 3 है, पॉइंट को भूल जाना एक बार, तो ये ऊपर 3 है, उसके बाद दशमलव के बाद वाली संख्या देखनी है, तो 3 के ऊपर बार है, दशमलव के बाद अंक कितने हैं, एक अंक है, तो नीचे भी अंक एक ही आएगा, लेकिन वो आएगा 9 और 0 की फॉर्म में। तो जिसके ऊपर बार लगा हो उसके लिए हम लिखेंगे 9, और जिसके ऊपर बार नहीं लगा होगा उसके लिए लिखेंगे हम 0। इसको ऐसे समझ सकते हो कि ये जो बार है ये, ये, ये राजा का ताज है, यानी कि अगर राजा है तो वो 9 लेके जाएगा, तो बड़ी संख्या लेके जाएगा राजा, तो अगर जिसके ऊपर बार नहीं है तो वो 0 लेके जाएगा, क्योंकि उसके ऊपर ताज नहीं है, वो राजा नहीं है। राजा को बड़ी संख्या मिलेगी यानी कि 9 मिलेगा, और जिसके ऊपर ताज नहीं है उसको 0 मिलेगा। आगे क्वेश्चंस में अच्छे से समझ पाओगे ये चीज़ें। जैसे कि यहाँ पर मैं लिख ही देता हूँ एक एग्जाम्पल, जीरो पॉइंट तीन पाँच और 5 के ऊपर बार है, इसको हमें सोल्व करना हो तो कैसे करेंगे। सबसे पहले दशमलव को भूल जाओ, दशमलव को और बार को भूल जाओ, तो संख्या कितनी बचेगी, 35, इनके ऊपर संख्या है 35। उसके बाद नीचे आएगा दशमलव के बाद अंक देखो अभी यहाँ पर कितने हैं, 2 अंक हैं, तो नीचे भी 2 अंक आएंगे, लेकिन वो आएंगे 9 और 0 की फॉर्म में।
बार किसके ऊपर है? पाँच के ऊपर, यानी कि एक अंक के ऊपर बार है। जिसके ऊपर बार होता है वो नौ लेके जाता है, क्योंकि ये राजा है, इसके ऊपर ये ताज है तो ये नौ लेके जाएगा। और इसके ऊपर ताज नहीं है तो ये जीरो लेके जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा पैंतीस बटा नब्बे। पाँच से कैंसिल भी हो जाएगा, कैंसिल तो आप कर लेना, कंसेप्ट को समझो अभी। तो अब चलते हैं क्वेश्चंस पर। देखो जीरो पॉइंट सेवन थ्री इसके ऊपर बार है, जीरो यहाँ पर लगा सकते हो। तो सबसे पहले अगर हम बार और पॉइंट ये दोनों भूल जाएं तो संख्या कितनी होगी? तिहत्तर डिवाइड में। अब देखो दशमलव के बाद अंक कितने हैं? दो, तो नीचे भी दो अंक आएंगे, लेकिन वो अंक किस फॉर्म में आएंगे? नौ और जीरो की फॉर्म में आएंगे। और जिसके ऊपर बार होगा यानी कि ताज है वो और वो राजा है तो वो बड़ी संख्या लेके जाएगा, तो नौ लेके जाएगा। अब बार किसके ऊपर है? दोनों के ऊपर बार है, तो दोनों ही नौ लेके जाएंगे, ये भी नौ और ये भी नौ, तो ये हमारा आंसर होगा। यहाँ पर देखो जीरो पॉइंट सेवन सिक्स के ऊपर बार है। अगर बार और पॉइंट को हम भूल जाएं यानी कि दशमलव को भूल जाएं तो संख्या कितनी होगी? छिहत्तर डिवाइड में दशमलव के बाद अंक कितने हैं? दो, तो नीचे भी दो अंक आएंगे, लेकिन वो आएंगे जीरो और नौ की फॉर्म में। दोनों के ऊपर बार है तो दोनों ही नौ लेके जाएंगे, तो नौ और ये नौ, निन्यानवे आ जाएगा नीचे। एक सौ तीन, ये जीरो पॉइंट थ्री फोर उसके ऊपर बार, संख्या कितनी है ऊपर? चौंतीस। डिवाइड में दशमलव के बाद देखो अंक कितने हैं? दो, तो नीचे भी दो अंक आएंगे, लेकिन वो नौ और जीरो की फॉर्म में आएंगे। दोनों के ऊपर बार है तो दोनों ही नौ लेके जाएंगे, तो निन्यानवे आ जाएगा। एक सौ चार, जीरो पॉइंट एट सेवन के ऊपर बार है, संख्या कितनी है ऊपर? एट्टी सेवन। डिवाइड में दशमलव के बाद दो अंक है तो यहाँ पर भी दो अंक आएंगे, लेकिन वो आएंगे नौ और जीरो के फॉर्म में। दोनों के ऊपर बार है तो दोनों ही नौ लेके जाएंगे, तो निन्यानवे आ जाएगा। अब चलते हैं एक सौ पाँच पर। जीरो पॉइंट तीन पाँच और तीन पाँच के ऊपर बार यानी कि दोनों के ऊपर बार, संख्या तो है पैंतीस और नीचे कितना आएगा? दोनों नौ लेके जाएंगे तो निन्यानवे। यहाँ पर पैंतालीस संख्या है, डिवाइड में दोनों के ऊपर बार है तो दोनों ही नौ लेके जाएंगे तो निन्यानवे। यहाँ पर छप्पन डिवाइड में दोनों के ऊपर बार है तो दोनों ही नौ लेके जाएंगे तो निन्यानवे। यहाँ पर किसी के ऊपर बार नहीं है तो कैसे करेंगे इसको, तो पीछे सीखा था। छः सौ पिचहत्तर संख्या है, डिवाइड में दशमलव की जगह पर एक लिखेंगे और उसके बाद अंक कितने हैं? तीन, तो तीन जीरो लगा देंगे। ये पच्चीस से कैंसिल भी हो जाएगा, कैंसिल कर लेना। अब यहाँ पर देखो सैंतीस के ऊपर बार है तो सैंतीस और डिवाइड में बार किसके ऊपर है? दो संख्याओं के ऊपर, तो दोनों नौ लेके जाएंगे। यहाँ पर 89 डिवाइड में दो संख्याओं के ऊपर बार है, दोनों ही नौ लेके जाएंगे। यहाँ पर पाँच सौ सतासी डिवाइड में दशमलव के बाद कितने अंक है? तीन, तो नीचे भी तीन अंक आएंगे, लेकिन वो आएंगे जीरो और नौ की फॉर्म में। बार तीनों के ऊपर है तो तीनों ही नौ लेके जाएंगे तो नौ सौ निन्यानवे। यहाँ पर आठ सौ उनसठ दशमलव के बाद तीन अंक है तो नीचे भी तीन अंक आएँगे और तीनों के ऊपर बारह है तो तीनों ही नौ लेके जाएँगे। एक सौ तेरह। सात सौ तेईस संख्या है, नीचे कितने अंक आएँगे? तीन, क्योंकि डेसिमल के बाद तीन अंक है। तीनों के ऊपर बारह है तो तीनों ही नौ लेके जाएँगे तो नौ सौ निन्यानवे। यहाँ पर नौ सौ छिहत्तर डिवाइड में तीन अंक है, डेसिमल के बाद नीचे भी तीन आएँगे, लेकिन वो आएँगे नौ की फॉर्म में। तीनों के ऊपर बारह, तीनों ही नौ लेके जाएँगे। तीन सौ उनचास डिवाइड में तीनों के ऊपर बारह है तो तीनों ही नौ लेके जाएँगे। आठ सौ तिहत्तर डिवाइड में तीनों के ऊपर बारह है तो तीनों ही नौ लेके जाएँगे। पाँच हज़ार चार सौ पैंतीस डिवाइड में दशमलव के बाद चार अंक है तो नीचे भी चार अंक आएँगे और आएँगे ज़ीरो और नौ की फॉर्म में। और चारों के ऊपर बार है तो चारों ही नौ लेके जाएँगे, जिसके ऊपर बार होता है वो नौ लेके जाता है। <clears throat> संख्या है पैंतालीस सौ तैतालीस। डिवाइड में डेसिमल के बाद चार अंक है तो चार अंक आएँगे यहाँ पर भी, लेकिन वो आएँगे ज़ीरो और नौ के फॉर्म में, सभी के ऊपर बार है तो चारों ही नौ लेके जाएँगे और ये हो जाएगा इक्यावन सौ छप्पन, चारों के ऊपर बारह है तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। आठ हज़ार दो सौ सत्तावन डिवाइड में चारों के ऊपर बारह है तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, एक सौ इक्कीस। अब यहाँ पर देखो पाँच के ऊपर बारह नहीं है तो इसको कैसे सोल्व करना है। सबसे पहले डेसिमल को भूल जाओ, संख्या कितनी बनेगी? पाँच सौ छिहत्तर, तो संख्या लिखनी है आपको पाँच सौ छिहत्तर। अब यहाँ पर जो बार वाले नहीं होते, यानी कि कुछ के ऊपर बार है कुछ के ऊपर बार नहीं है, तो उसमें हम माइनस भी करते हैं। माइनस किसको करेंगे? जिसके ऊपर ताज है तो वो तो है राजा, उसको तो माइनस कर नहीं सकते। जिसके ऊपर बार नहीं है उसको माइनस करेंगे, तो बार किसके ऊपर नहीं है? पाँच के ऊपर, तो ये माइनस हो जाएगा। इसको ऐसे याद रखना। और डिवाइड में, डिवाइड के नीचे क्या बताया था कि डेसिमल के बाद अंक देखो कितने हैं, एक दो तीन, तो नीचे भी तीन अंक आएँगे, लेकिन ये अंक किसके फॉर्म में आएँगे? या तो नौ की फॉर्म में या फिर जीरो की फॉर्म में। बार कितनी संख्याओं के ऊपर है? दो संख्याओं के ऊपर, तो पहले बार वाली संख्या देखते हैं। बार दो संख्याओं के ऊपर है तो दो बार नौ आ जाएगा, और एक के ऊपर बार नहीं है तो इसको जीरो देनी पड़ेगी। इसके ऊपर मुकुट था तो इसको नौ देंगे, ये राजा है। एक सौ बाईस संख्या कितनी है? नौ सौ सैंतीस। माइनस, माइनस किसको करेंगे? जिसके ऊपर बार नहीं है, तो बार नहीं है नौ के ऊपर, तो नौ माइनस करेंगे। डिवाइड में पॉइंट के बाद कितने अंक है? तीन, तो यहाँ पर भी तीन अंक आएँगे, लेकिन ये अंक आएँगे नौ और जीरो के फॉर्म में। तो बार किसके ऊपर है? दो अंकों के ऊपर बार है, तो दोनों ही नौ लेके जाएँगे। ये एक के ऊपर बार नहीं है तो इसको जीरो दे देंगे। इसको पूरा सोल्व नहीं किया, इसको माइनस भी करो भाई। पाँच सौ छिहत्तर में से पाँच माइनस करेंगे तो पाँच सौ इकहत्तर और डिवाइड में नौ सौ नब्बे। अगर कैंसिल होता हो तो कैंसिल भी करते रहना, वैसे एग्जाम में ऑप्शंस से पता लग जाएगा कि कैंसिल करना है या नहीं करना है। नौ सौ सैंतीस में से नौ माइनस करना है तो ये आएगा नौ सौ अट्ठाईस और डिवाइड में नौ सौ नब्बे।
संख्या कितनी है? दो सौ चौवन। डिवाइड में पहले माइनस करेंगे, माइनस किसको करेंगे? जिसके ऊपर बार नहीं है, तो दो के ऊपर बार नहीं है तो दो को इसमें से माइनस कर दो। डिवाइड में पॉइंट के बाद कितने अंक है? एक दो तीन, तो नीचे भी तीन अंक आएंगे और वो आएंगे नौ और जीरो के फॉर्म में। बार है दो संख्याओं के ऊपर तो दोनों को नौ देंगे, एक के ऊपर बार नहीं है तो इसको जीरो मिलेगी। इसको माइनस करके लिखें तो दो सौ बावन डिवाइड में नौ सौ नब्बे। संख्या कितनी है ऊपर? पाँच सौ अड़तालीस। पॉइंट को भूल जाना, जो भी संख्या दिखाई दे फिर कंप्लीट, तो वो कंप्लीट संख्या लिखनी है। माइनस में माइनस किसको करेंगे? जिसके ऊपर बार नहीं है, यानी कि जिसके ऊपर बार है वो तो सेफ रहेगा, वो तो राजा है, तो पाँच के ऊपर बार नहीं है, पाँच माइनस करना पड़ेगा। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है तो नीचे भी तीन अंक आएंगे, और दो अंकों के ऊपर बार है तो दोनों को नौ मिलेगा, एक के ऊपर नहीं है तो इसको जीरो मिलेगा। इसको अगर माइनस करें तो ये आएगा पाँच सौ तैंतालीस डिवाइड में नौ सौ नब्बे। संख्या कितनी है? सात सौ पचपन। माइनस माइनस किसको करेंगे? जिसके ऊपर बार नहीं है, तो सात के ऊपर बार नहीं है, सात को माइनस कर दो। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है तो यहाँ पर भी तीन अंक आएंगे, और दो के ऊपर बार है तो दो को नौ देंगे, एक को जीरो देंगे। तो ये कितना हो जाएगा? पाँच सौ पचपन में से सात माइनस कर दो तो पाँच सौ सॉरी सात सौ अड़तालीस डिवाइड में नौ सौ नब्बे। तीन सौ चौहत्तर है संख्या, इसमें से माइनस करना जिसके ऊपर बार नहीं है, तो तीन के ऊपर बार नहीं है, इसको माइनस कर दो। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है तो नीचे भी तीन आएंगे, दो के ऊपर बार है तो दो को जीरो मिलेगी, एक को मिलेगी, सॉरी दो को नौ मिलेगा, इसके ऊपर बार था और इसके ऊपर बार नहीं है तो इसको जीरो मिलेगी। सात सौ छियालीस इसको माइनस करके और लिख देते हैं तो ये होगा तीन सौ इकहत्तर डिवाइड में नौ सौ नब्बे। सात सौ छियालीस माइनस में सात के ऊपर बार नहीं है, माइनस करो, डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है, नीचे भी तीन अंक आएंगे, दो के ऊपर बार है तो उनको नौ मिलेगा, एक के ऊपर बार नहीं तो इसको जीरो मिलेगी। इसको माइनस करके लिखें तो कितना होगा? सात सौ उनतालीस डिवाइड में नौ सौ नब्बे। चार सौ सतहत्तर संख्या थी, बार नहीं है चार के ऊपर तो इसको माइनस करो, डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक हैं, नीचे भी तीन अंक आएंगे, दो के ऊपर बार है तो इनको नौ मिलेगा, एक के ऊपर बार नहीं तो इसको जीरो मिलेगी, यानी कि ये हो जाएगा चार सौ तिहत्तर डिवाइड में नौ सौ नब्बे। पाँच सौ सड़सठ डिवाइड सॉरी माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है? पाँच के ऊपर, तो पाँच माइनस करो, डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक हैं तो तीन अंक नीचे आएंगे, और दो के ऊपर बार है तो दोनों को नौ मिलेगा, इसके ऊपर बार नहीं तो इसको जीरो मिलेगी। तो ये होगा पाँच सौ बासठ डिवाइड में नौ सौ नब्बे।
नौ सौ सत्ताईस संख्या माइनस करेंगे, बार नौ के ऊपर नहीं है तो नौ को माइनस करेंगे। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है तो नीचे भी तीन अंक आएंगे, और दो अंकों के ऊपर बार है तो दो बार नौ, और एक के ऊपर बार नहीं तो इसको जीरो मिलेगी। नौ सौ सत्ताईस में से नौ माइनस करेंगे तो नौ सौ अठारह और डिवाइड में नौ सौ नब्बे, ये नौ से कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल कर लेना। पाँच सौ छियालीस है संख्या, पाँच सौ छियालीस है, माइनस करेंगे, बार किसके ऊपर नहीं है तो चौवन के ऊपर बार नहीं है, जिसके ऊपर बार नहीं है उसको माइनस करते हैं, तो चौवन माइनस करना पड़ेगा, ये याद रखना। डिवाइड में डेसिमल के बाद कितने अंक है, तीन अंक है तो नीचे भी तीन अंक आएंगे, और जीरो और नौ की फॉर्म में आएंगे। एक के ऊपर बार है तो ये नौ लेके जाएगा, इनके ऊपर बार नहीं है तो इनको जीरो मिलेगी। इसको माइनस करके लिख दो। छः में से चार गया तो दो, चौदह में से पाँच गए तो नौ, और यहाँ पर बचेगा चार, चार सौ बानवे डिवाइड में नौ सौ, तीन सौ सतासी माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, अड़तीस के ऊपर, तो अड़तीस माइनस कर दो। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है, नीचे भी तीन अंक आएंगे, एक के ऊपर बार है तो इसको नौ मिलेगा, दो के ऊपर बार नहीं तो इसको जीरो मिलेगी। इसको माइनस कर दो। सत्रह में से आठ गया तो नौ, यहाँ पर बचा सात, सात में से तीन गया तो चार, तो तीन सौ उनचास डिवाइड में नौ सौ, एक सौ तैंतीस। पाँच सौ छत्तीस माइनस किसके ऊपर बार नहीं है, तिरपन के ऊपर बार नहीं है, तो तिरपन माइनस करेंगे। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है, नीचे भी तीन अंक आएगा, एक के ऊपर बार है तो ये इसको मिलेगा नौ, और दो के ऊपर बार नहीं यानी कि तिरपन के ऊपर बार नहीं है तो इनको जीरो मिलेगी। इसको माइनस करके लिख दो। छः में से तीन गया तो तीन, तेरह में से पाँच गया तो आठ, और यहाँ पर चार बचेगा, चार सौ तिरासी डिवाइड में नौ सौ, एक सौ चौंतीस संख्या है नौ सौ सड़सठ माइनस में छियानवे, छियानवे के ऊपर बार नहीं है, एक के ऊपर बार है तो नौ, दो के ऊपर बार नहीं है तो जीरो, माइनस करके इसको लिख देना। दो सौ चौंतीस संख्या माइनस किसके ऊपर बार नहीं है, तेईस के ऊपर बार नहीं है तो तेईस माइनस करेंगे। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है, एक के ऊपर बार है तो इसको नौ मिलेगा, तेईस के ऊपर बार नहीं तो इनको जीरो मिलेगी। इसको पूरा सोल्व करके लिख देना, माइनस करना है, डिवाइड में नौ सौ, अगर कैंसिल होता तो कैंसिल भी कर देना। चार सौ अड़सठ संख्या है, माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, छियालीस के ऊपर, तो छियालीस माइनस करो। डिवाइड में बार एक के ऊपर है तो एक नौ, दो के ऊपर बार नहीं है तो दो जीरो, पूरा सोल्व कर देना इसको। सात सौ पैंतीस माइनस में किसके ऊपर बार नहीं है, तिहत्तर के ऊपर, तो तिहत्तर माइनस करेंगे। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक नीचे भी तीन अंक आएंगे, एक के ऊपर बार है तो इसको मिलेगा नौ, दो के ऊपर बार नहीं है तो इनको मिलेगी जीरो। तीन सौ चौरानवे माइनस बार किसके ऊपर नहीं है, उनतालीस के ऊपर, तो उनतालीस माइनस करेंगे। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक हैं तो नीचे भी तीन आएंगे, एक के ऊपर बार है तो इसको मिलेगी नौ, दो के ऊपर बार नहीं तो इनको मिलेगी जीरो। सात सौ छियालीस माइनस बार किसके ऊपर नहीं है, चौहत्तर के ऊपर, तो चौहत्तर माइनस करेंगे। डिवाइड में एक के ऊपर बार है नौ मिलेगा, दो के ऊपर बार नहीं है तो दो जीरो मिलेंगे। चार सौ सड़सठ माइनस में बार छियालीस के ऊपर नहीं है, छियालीस माइनस करना पड़ेगा। डिवाइड में एक के ऊपर बार है तो नौ, दो के ऊपर बार नहीं है तो दो जीरो।
चार सौ तिहत्तर, देखो डेसिमल को भूल जाना और तो कंप्लीट संख्या वो लिखनी है, तो चार सौ तिहत्तर है तो आपने चार सौ तिहत्तर लिख दिया। माइनस में जिसके ऊपर बार नहीं है वो माइनस करना है, बार किसके ऊपर नहीं है, चार के ऊपर, या फिर चार डेसिमल से इस साइड हो या फिर इस साइड हो, जिसके ऊपर बार नहीं है वो आपको माइनस करना है। तो चार के ऊपर बार नहीं है, चार माइनस कर दिया डिवाइड में। अब डिवाइड के नीचे मैंने क्या बताया था कि डेसिमल के बाद अंक देखो कितने हैं, दो अंक है, तो नीचे भी दो अंक ही आएंगे, और वो किसकी फॉर्म में आएंगे, या तो नौ की फॉर्म में या फिर जीरो की फॉर्म में। अब डेसिमल के बाद दोनों के ऊपर बार है तो दोनों को नौ मिलेगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। चार सौ तिहत्तर में से चार माइनस कर देना, चार सौ उनहत्तर बट्टा निन्यानवे, ये कैंसिल हो जाएगा फिर तीन से। इसको सोल्व करें तो नौ सौ छियासठ है संख्या, माइनस में बार नौ के ऊपर नहीं है तो नौ माइनस कर लेते हैं। अब डेसिमल के बाद दो अंक है, नीचे भी दो अंक आएंगे, दोनों के ऊपर बार है तो दोनों को नौ मिलेगा। तीन सौ अठहत्तर माइनस बार नहीं है तीन के ऊपर, तीन माइनस कर दिया, डिवाइड में डेसिमल के बाद दो अंक है तो दोनों को मिलेगा नौ। चार सौ सत्तावन माइनस में चार के ऊपर बार नहीं है, चार माइनस कर दिया, डिवाइड में डेसिमल के बाद दो अंक है, नीचे भी दो, और दोनों के ऊपर बार है तो निन्यानवे। एक सौ पैंतालीस, संख्या आठ सौ पिचासी, आठ सौ पिचासी माइनस में बार नहीं है आठ के ऊपर तो आठ माइनस कर दिया, डिवाइड में डेसिमल के बाद दो अंक नीचे भी दो, दोनों के ऊपर बार है तो निन्यानवे। दो सौ छियालीस माइनस में दो के ऊपर बार नहीं तो दो माइनस कर देते हैं, डिवाइड में डेसिमल के बाद दो अंक है तो नीचे भी दो आएंगे, लेकिन दोनों के ऊपर बार है तो दोनों नौ के फॉर्म में आएंगे। एक सौ चौवन माइनस डेसिमल एक के ऊपर नहीं है माइनस कर दो, डिवाइड में डेसिमल के बाद दो अंक है और दोनों के ऊपर बार है तो दो बार नौ। छः सौ सतासी माइनस छः के ऊपर बार नहीं है तो छः माइनस करेंगे, डिवाइड में डेसिमल के बाद दो अंक है दोनों के ऊपर बार है तो दोनों नौ लेकर जाएंगे। एक सौ उनचास। नौ सौ सैंतीस माइनस में नौ के ऊपर बार नहीं है तो नौ माइनस करना पड़ेगा, डेसिमल के बाद दो अंक है दोनों के ऊपर बार है दोनों नौ लेके जाएंगे। सात सौ नवासी माइनस सात के ऊपर बार नहीं तो माइनस सात, डिवाइड में डेसिमल के बाद दो अंक हैं और दोनों के ऊपर बार है तो दोनों नौ लेके जाएंगे। चौंतीस सौ सैंतीस <clears throat> माइनस में किसके ऊपर बार नहीं है, चौंतीस के ऊपर बार नहीं है तो चौंतीस माइनस कर देंगे। नीचे सोल्व कर लेते हैं, डेसिमल को भूल जाओ, संख्या कितनी है चौंतीस सौ सैंतीस, माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, चौंतीस के ऊपर, तो चौंतीस माइनस करेंगे, डिवाइड में डेसिमल के बाद दो अंक है दोनों के ऊपर बार है तो दोनों नौ लेके जाएंगे, इसको माइनस करके सोल्व कर लेना। संख्या पाँच हजार आठ सौ उनसठ माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, पाँच के ऊपर, तो पाँच माइनस कर दो, डिवाइड में डेसिमल के बाद अंक है तीन, तो नीचे भी तीन अंक आएंगे और तीनों के ऊपर बार है तो तीनों नौ लेकर जाएंगे तो नौ सौ निन्यानवे। इसको माइनस करके डिवाइड में नौ सौ निन्यानवे अगर कैंसिल होता तो कैंसिल भी करना। एक सौ तिरपन चौदह हज़ार सात सौ उनतीस माइनस में बारह नहीं है चौदह के ऊपर, तो चौदह इसमें से माइनस करना पड़ेगा। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक हैं और तीनों के ऊपर बारह है तो तीनों नौ लेकर जाएंगे। पंद्रह हज़ार नौ सौ अड़तीस माइनस में बारह किसके ऊपर नहीं है, पंद्रह के ऊपर, तो पंद्रह माइनस करना पड़ेगा। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है, तीनों के ऊपर बारह है तो तीनों नौ लेकर जाएंगे। एक सौ पचपन, एक हज़ार चार सौ उनतालीस माइनस में बारह किसके ऊपर नहीं है, चौदह के ऊपर बारह नहीं है तो चौदह माइनस करना पड़ेगा। जिसके ऊपर बार नहीं है उसको माइनस करना है, या फिर पॉइंट से इस साइड हो या फिर इस साइड हो। डिवाइड में डेसिमल के बाद कितने अंक है, एक दो तीन अंक है तो नीचे भी तीन अंक आएंगे और वो आएंगे नौ और जीरो की फॉर्म में। अब देखो दो के ऊपर बार है तो दोनों नौ लेकर जाएंगे, एक के ऊपर बार नहीं है तो ये जीरो लेकर जाएगा। सोलह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, सोलह के ऊपर, सोलह इसमें से माइनस कर देते हैं। डिवाइड में दशमलव के बाद तीन अंक है, नीचे भी तीन अंक और तीनों के ऊपर नौ है, सॉरी बारह है तो तीनों नौ लेकर जाएंगे। एक सौ सत्तावन, पैंतीस हज़ार सात सौ पैंसठ माइनस में किसके ऊपर बार नहीं है, देखो सिर्फ पाँच के ऊपर बार है यानी कि तीन हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, इनके ऊपर बार नहीं है तो इसको माइनस करना पड़ेगा। डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है, यहाँ पर भी तीन अंक, लेकिन एक के ऊपर बार है सिर्फ तो ये नौ लेकर जाएगा और बाकी दो के ऊपर बार नहीं है तो इनको जीरो मिलेगी। इसको माइनस करके सोल्व करना। एक सौ अट्ठावन, पंद्रह हज़ार सात सौ छियालीस माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, एक सौ सत्तावन के ऊपर बार नहीं है तो एक सौ सत्तावन को माइनस करना पड़ेगा। डिवाइड में दशमलव के बाद तीन अंक हैं लेकिन दो के ऊपर तो है बार तो दोनों नौ लेकर जाएंगे, एक के ऊपर बार नहीं है तो ये जीरो लेकर जाएगा। दो हज़ार पाँच सौ बावन माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, पच्चीस के ऊपर, तो पच्चीस माइनस करना पड़ेगा। डिवाइड में दशमलव के बाद तीन अंक है और दो के ऊपर बार है तो दोनों नौ लेकर जाएंगे, एक के ऊपर बार नहीं है तो ये जीरो लेकर जाएगा। तीन हज़ार छः सौ सतासी माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, छत्तीस के ऊपर, तो छत्तीस माइनस कर देंगे। डिवाइड में दशमलव के बाद तीन अंक हैं और दो के ऊपर बार है तो दोनों को मिलेगा नौ और एक के ऊपर बार नहीं तो इसको मिलेगा जीरो। एक सौ इकसठ। संख्या कितनी है, छः हज़ार पाँच सौ छिहत्तर माइनस में बारह किसके ऊपर नहीं है, पैंसठ के ऊपर। डिवाइड में पॉइंट के बाद तीन अंक हैं और दो के ऊपर बारह है तो दोनों को मिलेगी नौ और एक के ऊपर बारह नहीं तो उसको मिलेगी जीरो। उन्नीस सौ सतासी माइनस में बारह किसके ऊपर नहीं है, उन्नीस के ऊपर, तो उन्नीस माइनस कर दो। डिवाइड में दशमलव के बाद तीन अंक है तो नीचे भी तीन अंक, दो के ऊपर बारह है तो ये दोनों नौ लेकर जाएंगे, एक के ऊपर बारह नहीं है तो ये जीरो लेकर जाएगा। सात हज़ार दो सौ पैंसठ माइनस में बारह किसके ऊपर नहीं है, बहत्तर के ऊपर, तो बहत्तर माइनस करेंगे। डिवाइड में दशमलव के बाद तीन अंक हैं, दो के ऊपर तो है बारह तो दोनों नौ लेकर जाएंगे, एक के ऊपर बारह नहीं तो ये जीरो लेकर जाएगा। एक सौ चौसठ, आठ हज़ार पाँच सौ अड़तालीस माइनस में बारह नहीं है पिचासी के ऊपर, तो पिचासी इसमें से माइनस करना पड़ेगा। डिवाइड में दशमलव के बाद तीन अंक है, दो के ऊपर तो है बारह तो ये दोनों नौ लेकर जाएंगे, एक के ऊपर बारह नहीं तो ये जीरो लेकर जाएगा। एक सौ पैंसठ। एक सौ पैंसठ से 208 तक इसमें हमें क्या करना है कि भिन्नों को दशमलव वह बार रूप में व्यक्त करना है, यानी कि इनको हमें दशमलव और बार लगा के सोल्व करना है। तो नीचे कितना है? निन्यानवे, यानी कि नीचे दो अंक हैं। एक मिनट भाई, नीचे दो अंक हैं, इसका मतलब दशमलव के बाद दो अंक आएंगे। तो संख्या कितनी है ऊपर? चौबीस, और दशमलव ऐसी जगह लगाना है कि दशमलव लगाएं और उसके बाद फिर दो अंक हों, तो यहाँ पर लगाना पड़ेगा दशमलव, इसके आगे जीरो लगा सकते हो। अब देखो दशमलव के बाद चौबीस है और इसके बाद सॉरी चौबीस है, यानी कि दो अंक हैं तो इतना हो जाएगा, और निन्यानवे है दोनों, यानी कि दोनों के ऊपर बार है। जिसके ऊपर बार होता है वो नौ लेकर जाता है, जिसके ऊपर बार नहीं होता वो जीरो लेकर जाता है। तो कितना हो जाएगा? जीरो पॉइंट दो चार और दोनों के ऊपर बार। अगर वेरीफाई करना हो तो इसको सोल्व करके देख लिया करो। देखो चौबीस है और डिवाइड में दशमलव के बाद दो अंक के नीचे भी दो आएंगे, दोनों के ऊपर नौ बार है तो दोनों नौ लेकर जाएंगे। तो ये तो आंसर था, इसको ऐसे सोल्व करके भी देख सकते हो। पैंसठ बटा निन्यानवे, दो अंक हैं तो जीरो पॉइंट, पॉइंट के बाद दो अंक होना चाहिए तो पैंसठ, और दोनों नौ है तो दोनों के ऊपर बारह। बत्तीस डिवाइड में नब्बे, नीचे दो अंक हैं तो पॉइंट बत्तीस ऐसे आएगा। पॉइंट के बाद भी दो अंक होंगे, जितने नीचे अंक हो उतने ही पॉइंट के बाद अंक होने चाहिए। अब नीचे देखो नब्बे है, यानी कि एक तो है नौ, एक है जीरो, इसका मतलब एक के ऊपर तो है बार और एक के ऊपर बार नहीं है, तो दो के ऊपर तो होगा बार, क्योंकि लास्ट वाली जो अंक होगा उसके ऊपर बार लगाएंगे। ये पहले सीख लिया है। अब ये आंसर हमारा होगा नहीं। जब भी किसी एक पर बार नहीं हो तो उसको हम माइनस करते थे, याद करो। तो अगर इसको माइनस करेंगे तो ये इतना आंसर नहीं आएगा। तो इसको कैसे सोल्व करना है ध्यान दो। जिसके ऊपर बार है, दो के ऊपर बार है, और जिसके ऊपर बार नहीं है, किसके ऊपर बार नहीं है यहाँ पर? तीन के ऊपर बार नहीं है, तो जिसके ऊपर बार नहीं है उसको इसी संख्या में जोड़ दो। तो तीन को इसी में जोड़ेंगे तो तीन और दो पाँच, और ये कितना है तीन, तो जीरो पॉइंट तीन पाँच। बार एक के ऊपर था तो बार यहाँ पर लगा दो एक के ऊपर बार। अब बार के अलावा यहाँ पर कितना है तीन, और ये बार के अलावा यहाँ पर कितना है तीन। अगर संख्या जब रिपीट हो जाए ना तो रिपीट होती है जहाँ पर वो हमारा आंसर होगा। तो जीरो पॉइंट तीन पाँच और इसके ऊपर है बार, ये हमारा आंसर होगा। इसको वेरीफाई करके देखो। अब संख्या कितनी है पैंतीस, माइनस में माइनस करते हैं जिसके ऊपर बार नहीं है तो तीन के ऊपर बार नहीं है, तीन इसमें से माइनस करेंगे। डेसिमल के बाद दो अंक है, नीचे भी दो अंक आएंगे, जिसके ऊपर बार है वो नौ लेकर जाएगा, जिसके ऊपर बार नहीं है वो जीरो लेकर जाएगा। तो पैंतीस में से तीन गए तो बत्तीस, बत्तीस बटा नब्बे। तो यही हमारा क्वेश्चन था, यही हमसे चीज़ पूछी गई थी। चौंतीस बटा नब्बे, तो ये कितना होगा, नीचे दो अंक हैं तो पॉइंट के बाद भी दो अंक आएंगे। एक के ऊपर बार आएगा क्योंकि एक नौ है और इसके ऊपर बार नहीं आएगा, लेकिन ये हमारा आंसर नहीं होगा। अगर पॉइंट के बाद जितने भी अंक हो और सभी के ऊपर बार हो तो डायरेक्ट वो हमारा आंसर हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर पॉइंट के बाद दो अंक थे, दोनों के ऊपर बार था तो डायरेक्ट आंसर, और यहाँ पर पॉइंट के बाद दो अंक थे, दोनों के ऊपर बार, तो ये हमारा आंसर। लेकिन किसी भी एक के ऊपर बार नहीं है तो उसको हम माइनस करते थे, पिछले क्वेश्चन में देखा भी था। तो जब इसको माइनस करेंगे तो ये आंसर नहीं आएगा, तो इसको और सोल्व करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, जिसके ऊपर बार नहीं है तो तीन के ऊपर बार नहीं है उसको इसमें ऐड कर दो। तो तीन को इसमें जब ऐड करेंगे तो चार और तीन सात और ये तीन और ये जीरो, तो जीरो पॉइंट तीन सात, एक के ऊपर बार था तो लास्ट में एक के ऊपर बार लगा देंगे, ये हमारा आंसर होगा। क्यों? क्योंकि देखो दशमलव के जो बार के अलावा जो संख्या थी वो तीन थी और यहाँ पर बार के अलावा जो संख्या थी तीन थी, तो रिपीट हो गई, और जहाँ पर रिपीट होती है वो हमारा आंसर होता है। तो जीरो पॉइंट तीन सात इसके ऊपर बार। ऐसे क्वेश्चंस ओल्ड वाले मैथ में आएंगे, बहुत सारे करा रखे थे। एक सौ उनहत्तर, एक सौ तेईस और नीचे नौ सौ निन्यानवे, नीचे तीन अंक है, इसका मतलब दशमलव के बाद तीन अंक आएंगे तो एक सौ तेईस डायरेक्ट आएगा। और तीनों नौ है तो तीनों के ऊपर बार, और दशमलव के बाद जब तीनों पे बार हो तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखो पाँच सौ सैंतालीस और नीचे नौ सौ नब्बे, नीचे नौ सौ नब्बे यानी कि तीन अंक हैं तो दशमलव के बाद भी तीन अंक आएंगे, तो जीरो पॉइंट पाँच सौ सैंतालीस, दशमलव के बाद तीन अंक है और दो है नौ और एक है जीरो, यानी कि दो के ऊपर बार है तो लास्ट में दो के ऊपर बार हो जाएगा। लेकिन ये हमारा आंसर नहीं होगा क्योंकि कुछ संख्याएं हैं जो जिसके ऊपर बार नहीं है तो उसको हम माइनस करते हैं, जब माइनस करेंगे तो ये आंसर नहीं आएगा। तो इसको कैसे बताया था, जिसके ऊपर बार नहीं है वो देखो किसके ऊपर बार नहीं है, पाँच के ऊपर, तो पाँच को इसमें ऐड कर दो, तो सात और पाँच बारह, हासिल लगेगी एक, चार और एक पाँच और ये पाँच, जीरो पॉइंट पाँच पाँच दो यानी कि पाँच सौ बावन। अब जिसके ऊपर बार है यानी कि दो के ऊपर बार था तो दो के ऊपर बार हम यहाँ पर लगा देंगे। अब बार के अलावा कितना था, पाँच, और बार के अलावा पाँच, तो रिपीट हो गया, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट पाँच पाँच दो और बावन के ऊपर बार है। इसको सोल्व करके भी देख सकते हो, यानी कि वेरीफाई कर सकते हो, यही आंसर आएगा पाँच सौ बावन माइनस बार किसके ऊपर नहीं है, पाँच के ऊपर, तो पाँच माइनस करो, डिवाइड में डेसिमल के बाद तीन अंक है, दो के ऊपर है बार, तो दो जीरो और एक, सॉरी दो नौ और एक जीरो, दो सौ छत्तीस और नौ सौ, तो दो सौ छत्तीस नीचे है तीन अंक, यानी कि डेसिमल के बाद तीन अंक होनी चाहिए, तो जीरो पॉइंट दो तीन छः, नौ है एक, यानी कि एक के ऊपर बार है और दो के ऊपर बार नहीं है, लेकिन ये हमारा आंसर नहीं होगा। तो क्या आंसर होगा, जो बार के अलावा संख्या है, बार के अलावा संख्या कितनी है तेईस, तो तेईस को इसमें ऐड करो, छः और तीन नौ, दो और तीन पाँच, और ये है दो, ज़ीरो। बार था एक के ऊपर बार, एक अंक के ऊपर, तो एक अंक के ऊपर बार लगा दिया। अब बार के अलावा यहाँ पर है तेईस और यहाँ पर कितना है पच्चीस, तो क्या बताया था कि रिपीट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो रिपीट नहीं हो रहा, तो और सोल्व करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आपको ये देखना है कि ये पच्चीस और ये तेईस है, तो कितना अधिक है, दो अधिक है, तो दो इसमें ऐड करो। नौ और दो ग्यारह, पाँच और एक छः और ये दो, और बार था एक के ऊपर। अब यहाँ पर कितना है पच्चीस और यहाँ पर कितना है छब्बीस, तो रिपीट तो अब भी नहीं हुआ, अब भी रिपीट नहीं हुआ तो और सोल्व करना पड़ेगा। ये इससे कितना अधिक है, ये पच्चीस है, ये छब्बीस है, तो एक अधिक है, तो एक इसमें और जोड़ो अब, एक और एक दो, ये छः, ये दो, बार एक के ऊपर था। अब यहाँ पर था बार के अलावा छब्बीस और यहाँ पर भी छब्बीस, यानी कि रिपीट हो गया, तो ये हमारा आंसर होगा। वेरीफाई करना चाहो तो वेरीफाई करके देख सकते हो। दो सौ बासठ माइनस बार नहीं है छब्बीस के ऊपर, तो छब्बीस माइनस करेंगे डिवाइड में, इसके बाद तीन अंक है पॉइंट के बाद, और एक के ऊपर बार तो नौ और दो के ऊपर बार नहीं तो जीरो। इसको माइनस करेंगे, बारह में से छः गया तो छः, पाँच में से दो गया तो तीन और ये दो, यानी कि ये सही है। वन सेवेंटी टू, तीन सौ चौवन और नीचे नौ सौ निन्यानवे, तीन अंक हैं तो डेसिमल के बाद तीन अंक, और तीनों नौ है तो तीनों के ऊपर बार, तो डायरेक्ट इसका आंसर हो जाएगा। पाँच सौ छियासठ डेसिमल कितने अंक के पहले लगेगा, तीन अंक के, क्योंकि नीचे तीन अंक है, यानी कि डेसिमल के बाद तीन अंक होने चाहिए। और निन्यानवे है दो, यानी कि दो के ऊपर बार है, एक के ऊपर बार नहीं है। जब बार नहीं हो तो इसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो पाँच के ऊपर बार नहीं है, पाँच इसमें ऐड करो, छः और पाँच ग्यारह, छः और एक सात और ये पाँच। बार कितना था, दो संख्याओं के ऊपर। अब बार को छोड़कर पाँच है और यहाँ पर बार को छोड़ के पाँच है, तो रिपीट हो गया, यानी कि ये हमारा आंसर होगा। छः सौ अठहत्तर, नीचे अंक हैं तीन, तो पॉइंट के बाद तीन अंक होने चाहिए, तो पॉइंट यहाँ पर लगेगा। एक नौ है, यानी कि बार एक है, तो ये तो हमारा आंसर नहीं होगा। बार के अलावा कितने अंक हैं, सड़सठ है, संख्या है सड़सठ, तो इसमें ऐड करनी पड़ेगी, तो सिक्सटी सेवन इसमें ऐड करना पड़ेगा, जिसके ऊपर बार नहीं है उसी को ऐड कर देंगे। तो आठ और सात पंद्रह, असल लगी एक, सात और छः तेरह और एक चौदह, असल लगी एक छः और एक सात, बार है एक अंक के ऊपर, यानी कि पाँच के ऊपर ये बार है। बार के अलावा यहाँ पर है सड़सठ और यहाँ पर कितना है चौहत्तर, तो सेम तो नहीं आया, कितना अधिक है ये, सात अधिक है, तो सात इसमें जोड़ दो, सात और पाँच बारह, चार और एक पाँच और ये सात, बार है एक संख्या के ऊपर, यानी कि दो के ऊपर बार। बार के अलावा यहाँ पर चौहत्तर है, यहाँ पर पिचहत्तर है, तो रिपीट तो अब भी नहीं हुआ, एक अधिक है तो एक इसमें ऐड कर दो, दो और एक तीन, और ये पाँच होगा, ये सात होगा, ये जीरो, एक के ऊपर बार था, यहाँ पर बार के अलावा पिचहत्तर, यहाँ पर भी पिचहत्तर, तो रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर हो जाएगा। वन सेवेंटी फाइव, तीन सौ पैंतालीस, नीचे नौ सौ निन्यानवे, यानी कि दशमलव के बाद तीन अंक आएंगे और तीनों नौ सौ निन्यानवे तो तीनों के ऊपर बार, ये हमारा आंसर होगा।
तीन सौ छप्पन, नीचे है नौ सौ नब्बे, यानी कि तीन अंकों के बाद डेसिमल लगेगा, डेसिमल के बाद तीन अंक होंगे तो जीरो पॉइंट तीन पाँच छः, बार कितने अंकों पर आएगा? दो पर, क्योंकि दो बार नौ है। अब ये हमारा आंसर होगा नहीं, तीन के ऊपर बार नहीं है तो तीन को इसमें ऐड कर दो, छः और तीन नौ, और ये पाँच और ये तीन, बार था दो संख्याओं के ऊपर, बार के अलावा यहाँ पर तीन है, यहाँ पर भी तीन है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा क्योंकि रिपीट हो गए हैं। वन सेवेंटी सेवन, पाँच सौ सैंतालीस, नीचे है तीन अंक तो यहाँ पर पॉइंट लगेगा, पॉइंट के बाद तीन अंक है। एक नौ है तो एक पर बार लग जाएगा, बाकी पर बार नहीं लगेगा। बार के अलावा चौवन है तो बार के अलावा वाली संख्या को ऐड करेंगे। सात और चार ग्यारह, पाँच और चार नौ और एक दस, पाँच और एक छः, बार है एक संख्या के ऊपर लगा देते हैं। बार के अलावा चौवन है, यहाँ पर है साठ, तो रिपीट नहीं हुआ। कितना ज़्यादा है ये? छः ज़्यादा है तो छः इसमें ऐड करेंगे। छः और एक सात, और ये जीरो, ये छः और यहाँ पर पॉइंट एक के ऊपर बार था तो यहाँ पर लगा देते हैं। उसके अलावा बार के अलावा साठ है, यहाँ पर भी बार के अलावा साठ है तो रिपीट हो गया, यानी कि ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं वन सेवेंटी एट पर, नौ सौ सड़सठ, नीचे तीन अंक है तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा, डेसिमल के बाद तीन अंक। निन्यानवे यानी कि दो के ऊपर बार, एक के ऊपर बार नहीं है। बार के अलावा कितना है? नौ, तो बार के अलावा जो है उसको ऐड करेंगे। नौ और सात सोलह, छः और एक सात, ये नौ। बार है दो संख्याओं पर, बार के अलावा नौ है, बार के अलावा यहाँ पर भी नौ, तो रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा। तेईस सौ तैतालीस डिवाइड में, डिवाइड में नहीं करना यहाँ पर तो पॉइंट लगाना है। नीचे अंक कितने हैं? चार, यानी कि यहाँ पर डेसिमल ऐसी जगह लगाना है कि जिसके बाद चार अंक हो, तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा। इसके बाद चार अंक है और चारों ही नौ हैं तो सभी के ऊपर बार। सात हजार आठ सौ छप्पन, नीचे अंक है चार तो पॉइंट यहाँ पर लग जाएगा। इसके बाद चार अंक, चारों ही नौ हैं तो चारों के ऊपर बारह। चार हजार तीन सौ पैंसठ, कितने अंक है? चार, तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा, डेसिमल के बाद चार अंक, और तीन पर तीन नौ है तो तीन पर बार लगेगा, एक के ऊपर बार नहीं, जिसके ऊपर बार नहीं उसको ऐड करते हैं तो ऐड करेंगे पाँच और चार नौ, छः तीन चार, बार था तीन संख्याओं के ऊपर, अब बार के अलावा चार, बार के अलावा चार, रिपीट होगा, ये हमारा आंसर होगा। पाँच हजार चार सौ छियासठ, यह है चार अंक तो यहाँ पर पॉइंट लग जाएगा, पॉइंट के बाद चार अंक, और तीन नौ है तो तीन के ऊपर बार, एक के ऊपर बार नहीं लगेगा, जिसके ऊपर बार नहीं है उसको ऐड करेंगे। छः और पाँच ग्यारह, छः और एक सात, और ये चार, ये पाँच, यहाँ पर डेसिमल था और बार था तीन संख्याओं के ऊपर तो यहाँ पर बार लगा देते हैं। बार के अलावा पाँच, यहाँ पर बार के अलावा पाँच, तो रिपीट हो गया, यानी कि ये हमारा आंसर होगा। दो हज़ार तीन सौ चवालीस, चार अंक हैं तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा, और तीन नौ है तो तीन पर बार लगेगा। बार के अलावा दो है तो दो इसमें ऐड करेंगे, चार और दो छः, चार तीन दो। बार था यहाँ पर तीन संख्याओं पर, तीन संख्याओं पर बार लगा दिया। बार के अलावा दो है, यहाँ पर भी दो है तो रिपीट हो गया, यानी कि ये हमारा आंसर होगा। सात हज़ार आठ सौ अट्ठानवे, नीचे चार अंक तो पॉइंट यहाँ पर लग जाएगा, पॉइंट के बाद चार अंक, तीन नौ है तो बारह आएगा तीन संख्याओं पर, बार के अलावा सात है तो सात इसमें ऐड करेंगे, आठ और सात पंद्रह, नौ और एक दस, एक आठ और एक नौ और ये सात, तीन नौ है यानी कि तीन के ऊपर बार था, इन तीन के ऊपर बार था, बार के अलावा सात है, बार के अलावा सात है तो ये हमारा आंसर होगा क्योंकि रिपीट हो गया। एक सौ पिचासी, चार हज़ार पाँच सौ पैंसठ, नीचे चार अंक है तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा, दो के ऊपर बारह आएगा, दो बार नौ है, जिसके ऊपर बार नहीं है उसको ऐड करेंगे, पाँच और पाँच दस, छः और चार दस और एक ग्यारह, एक पाँच और एक छः, दो के ऊपर बार था तो बार किसके ऊपर नहीं है, छियालीस के ऊपर, छियालीस इसमें ऐड कर दो, छः चार और एक पाँच, ये छः ये चार, बार दो संख्याओं के ऊपर था, बार के अलावा छियालीस, बार के अलावा छियालीस, यानी कि रिपीट हो गया तो ये हमारा आंसर होगा। सोल्व करना चाहते हो सोल्व कर सकते हो, चार हज़ार छः सौ छप्पन माइनस में छियालीस करेंगे और डिवाइड में फिर दशमलव के बाद दो के ऊपर बार तो निन्यानवे और दो के ऊपर बार नहीं तो डबल जीरो, उसको वेरीफाई करके देख सकते हो। एक सौ छियासी, चार हज़ार सात सौ उनचास, नीचे चार अंक है तो एक मिनट, उनचास यानी कि नौ, नीचे चार अंक है तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा, दो के ऊपर बारह आएगा, दो बार नौ है, दो के ऊपर बार नहीं आएगा, जिसके ऊपर बार नहीं है उसको ऐड करेंगे, नौ और सात सोलह, असल लगेगी एक, चार चार आठ और एक नौ, ये सात ये चार, दशमलव था दो संख्याओं पर, दशमलव के अलावा सैंतालीस, दशमलव के अलावा सैंतालीस, तो रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा। एक सौ सतासी, चार हज़ार छः सौ छियासी, यहाँ पर चार अंक हैं तो डेसिमल यहाँ पर लग जाएगा। निन्यानवे, दो के ऊपर बार, दो के ऊपर बार नहीं, जिसके ऊपर बार नहीं उसको ऐड करेंगे, छियालीस, छः और छः बारह, आठ और चार बारह और एक तेरह, छः और एक सात, सैंतालीस यहाँ पर पॉइंट। बार था दो संख्याओं पर, बार के अलावा छियालीस यहाँ पर सैंतालीस, रिपीट नहीं हुआ, कितना ज़्यादा है, एक ज़्यादा है तो एक इसमें ऐड कर दो, दो और एक तीन, तीन सात चार, बार था दो संख्याओं पर, बारह के अलावा सैंतालीस, बारह के अलावा सैंतालीस, रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा।
एक सौ अट्ठासी, दो हज़ार तीन सौ तैंतालीस, नीचे अंक चार है तो यहाँ पर पॉइंट लग जाएगा। दो के ऊपर बारह आएगा क्योंकि दो बार नौ है। बारह के अलावा कितना है? तेईस, तो तेईस इसमें ऐड करेंगे। तीन और तीन छः, चार और दो छः, ये तीन ये दो, यहाँ पर दशमलव। बारह था दो संख्याओं पर, बारह के अलावा तेईस है, यहाँ पर भी तेईस है, तो रिपीट होगा, यानी कि ये हमारा आंसर हो जाएगा। एक सौ नवासी, नौ हज़ार सात सौ नवासी, यहाँ पर चार अंक है तो दशमलव यहाँ पर लगेगा, दशमलव के बाद चार अंक। एक नौ है तो एक बारह, बारह के अलावा कितना है? नौ सौ अठहत्तर, तो बारह के अलावा जो संख्या होती है उसको ऐड करते हैं, इसको ऐड करो तो ये होगा आठ और आठ सोलह एक सत्रह एक, और आठ और सात पंद्रह और एक सोलह एक, नौ और सात सोलह और एक सत्रह और नौ और एक दस। बार था एक अंक पर, बार के अलावा नौ सौ अठहत्तर, बार के अलावा एक हज़ार छिहत्तर, तो रिपीट नहीं हुआ, कितना अधिक है ये, ये अधिक हो जाएगा अठहत्तर, यानी कि दो और बाईस, बाईस और फिर छिहत्तर, तो छियानवे दो अट्ठानवे, अट्ठानवे अधिक है तो अट्ठानवे इसमें ऐड करना पड़ेगा। आठ और सात पंद्रह, लगी एक, नौ और छः पंद्रह और एक सोलह, सात और एक आठ, यहाँ पर जीरो ये एक। बार था एक संख्या पर, बार के अलावा एक हज़ार छिहत्तर, यहाँ पर एक हज़ार छियासी, तो रिपीट नहीं हुआ, ऐड करना पड़ेगा। कितना ऐड करना पड़ेगा, कितना अधिक है ये, दस अधिक है, तो एक पॉइंट जीरो आठ छः पाँच, एक के ऊपर बार था, अधिक कितना था ये दस, तो दस इसमें ऐड कर देते हैं। ये होगा पाँच छः और एक सात, ये आठ, देखो बार था एक के ऊपर, बार के अलावा ये एक हज़ार छियासी, यहाँ पर एक हज़ार सतासी, रिपीट नहीं हुआ, कितना अधिक है, एक अधिक है, तो एक इसमें ऐड करो। जब तक रिपीट नहीं हो तब तक ऐड करके और जोड़ता जोड़ना पड़ेगा। पाँच और एक छः, सात आठ जीरो एक, बार था एक अंक पर, बार के अलावा एक हज़ार सतासी, एक हज़ार सतासी रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा। इसको सोल्व करके देख लेना, इतना आंसर आएगा। जैसे कि यहाँ पर है ये दस हज़ार आठ सौ छिहत्तर है, वेरीफाई करके देख लेते हैं। दस हज़ार आठ सौ छिहत्तर माइनस में बार किसके ऊपर नहीं है, एक हज़ार सतासी के ऊपर, तो एक हज़ार सतासी माइनस करेंगे, डिवाइड में दशमलव के बाद चार अंक है तो नीचे भी चार आएंगे, एक के ऊपर बार है तो ये नौ लेके जाएगा, तीन के ऊपर बार नहीं तो ये तीन जीरो लेकर जाएंगे। इसको माइनस करके देखो, सोलह में से सात माइनस करेंगे नौ आएगा, ठीक है, यहाँ पर बचेगा छः, सोलह में से आठ माइनस करेंगे आठ बचेगा, यहाँ पर बचेगा सात, तो नीचे आ गया सात, दस में से गया तो नौ, बिल्कुल ठीक है, ये इसका आंसर होगा ये वाला।
यह है तेरह सौ पैंतालीस, नीचे है चार अंक तो दशमलव यहाँ पर लगेगा। नीचे एक नौ है तो एक बारह आएगा, बारह के अलावा एक सौ चौंतीस है तो एक सौ चौंतीस इसमें ऐड करेंगे। पाँच और चार नौ, चार और तीन सात, तीन और एक चार, यहाँ पर एक और ये पॉइंट था। बार था एक के ऊपर, बार के अलावा एक सौ चौंतीस संख्या है, बार के अलावा एक सौ सैंतालीस संख्या है, रिपीट नहीं हुई। अधिक कितनी है ये, तो ये अधिक हो जाएगी तेरह, तो तेरह इसमें जोड़ना पड़ेगा। नौ इसमें जोड़ना है, नौ और तीन बारह, सात और एक आठ, आठ और एक नौ, चार एक, बारह एक संख्या के ऊपर। तो बारह के अलावा यहाँ पर एक सौ सैंतालीस, यहाँ पर एक सौ उनचास रिपीट नहीं हुई। कितनी अधिक है, दो अधिक है, तो दो इसमें जोड़ना पड़ेगा। दो और दो चार, नौ चार एक जीरो, यहाँ पर एक के ऊपर बार था, यहाँ पर हाँ ठीक है। बार के अलावा एक सौ उनचास, बार के अलावा एक सौ उनचास रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा। इसको सोल्व करके देख सकते हो, इतना ही आएगा। इसमें से अगर एक सौ उनचास माइनस करेंगे इतना ही आएगा, चेक करके देख सकते हो, ये हमारा आंसर होगा आठ हज़ार चार सौ नवासी। यहाँ पर नीचे चार अंक हैं तो दशमलव यहाँ पर लगेगा, दशमलव के बाद चार अंक हो जाएंगे। एक नौ है तो एक के ऊपर बारह आएगा, बारह के अलावा आठ सौ अड़तालीस है तो बारह के अलावा जो होगा उसको ऐड करेंगे। ये होगा सत्रह असल एक, आठ और चार बारह और एक तेरह, आठ और चार बारह और एक तेरह, आठ और एक नौ, दशमलव एक संख्या के ऊपर। दशमलव के अलावा आठ सौ अड़तालीस, यहाँ पर नौ सौ तैंतीस, रिपीट नहीं हुई, या तो अधिक है, कितनी अधिक है तो ये हो जाएगी आठ में से सॉरी तेरह में से आठ गए तो पाँच, और यहाँ पर बारह में से चार गए तो आठ, यानी कि पिचासी अधिक है ये, तो पिचासी इसमें ऐड कर देते हैं। सात और पाँच बारह, आठ और तीन ग्यारह और एक बारह, तीन और एक चार, ये नौ, बारह एक संख्या के ऊपर था। बारह के अलावा नौ सौ बयालीस, यहाँ पर नौ सौ तैंतीस रिपीट नहीं हुआ, अधिक कितना है ये नौ सौ तैंतीस से नौ सौ बयालीस कितना अधिक हो जाएगा, नौ दो ग्यारह, तो ये सॉरी नौ अधिक है, ग्यारह नहीं नौ अधिक है, तो नौ इसमें जोड़ना पड़ेगा। नौ और दो ग्यारह, दो और एक तीन, चार नौ, यहाँ पर पॉइंट। जो बार था वो एक के ऊपर था, एक अंक के ऊपर। बार के अलावा नौ सौ बयालीस, बार के अलावा नौ सौ तैंतालीस, रिपीट नहीं हुआ, तो अधिक कितना है, एक अधिक है, तो एक इसमें ऐड कर देते हैं। तो एक और एक दो, ये तीन, ये चार, ये नौ, यहाँ पर दशमलव। बार है एक संख्या के ऊपर, बार के अलावा नौ सौ तैंतालीस, बार के अलावा नौ सौ तैंतालीस, तो रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा। यहाँ पर ये कितना आया है, जीरो पॉइंट नौ चार तीन दो, और इसके ऊपर बार है। चलो छोटा करके लिख देते हैं।
सारा ही हो रहा है। नेक्स्ट करते हैं पाँच हज़ार चार सौ अठहत्तर, पाँच हज़ार चार सौ अठहत्तर, नीचे है चार अंक तो पॉइंट यहाँ पर लगेगा, पॉइंट के बाद चार अंक, एक नौ है तो एक के ऊपर बार, और पाँच सौ सैंतालीस के ऊपर बार नहीं है तो इसको ऐड करना पड़ेगा पाँच सौ सैंतालीस। आठ और सात पंद्रह, असल लगेगी एक, सात चार ग्यारह और एक बारह, पाँच और चार नौ और एक दस, पाँच और एक छः, एक के ऊपर बार था, बार के अलावा सात सौ, पाँच सौ सैंतालीस और यहाँ पर छः सौ दो, तो कितना अधिक है वो इसमें ऐड करना पड़ेगा, तो ये अधिक हो जाएगा। बारह में से सात गए तो पाँच, यहाँ पर नौ, नौ में से चार माइनस करेंगे तो पाँच, तो ये पिचपन अधिक है, पिचपन इसमें ऐड करते हैं। पाँच और पाँच दस, पाँच और दो सात और एक आठ, बार एक संख्या के ऊपर था, बार के अलावा छः सौ दो है, ये छः सौ आठ है, कितना अधिक है ये छः अधिक है, तो छः इसमें जोड़ देते हैं, छः यहाँ पर, ये आठ, ये जीरो छः, एक के ऊपर बार, तो बार के अलावा छः सौ आठ, यहाँ पर भी छः सौ आठ, तो ये हमारा आंसर होगा। अब चलते हैं एक सौ तिरानवे पर, चार सौ अट्ठावन, नीचे अंक कितने हैं दो, यानी कि डेसिमल के बाद दो अंक होना चाहिए, तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा चार पॉइंट पाँच आठ, डेसिमल के बाद दो अंक है, नीचे तभी दो अंक आएंगे। अब एक है नौ, तो बार एक के ऊपर आएगा, यानी कि आठ के ऊपर बार, जिसके ऊपर बार नहीं उसको ऐड करेंगे, तो बार पैंतालीस के ऊपर नहीं है तो पैंतालीस इसमें ऐड करना है। आठ और पाँच तेरह, असल लगेगी एक, पाँच और चार नौ और एक दस, असल एक चार और एक पाँच, दशमलव था यहाँ पर और बार था एक के ऊपर, यानी कि इस तीन के ऊपर बार आ जाएगा। बार के अलावा यहाँ पर पैंतालीस, यहाँ पर पचास, तो कितना अधिक है ये पाँच, पाँच इसमें ऐड करना पड़ेगा। पाँच और तीन आठ, यहाँ पर ये जीरो, ये पाँच, दशमलव यहाँ पर था, बार एक के ऊपर था, बार के अलावा पचास, बार के अलावा पचास, रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा। दो सौ पैंतीस, नीचे अंक दो, यानी कि डेसिमल यहाँ पर लगेगा, डेसिमल के बाद दो अंक, दो नौ है, यानी कि दोनों के ऊपर बार है। अब दोनों के ऊपर बार है, बार किसके ऊपर नहीं है, दो के ऊपर, तो दो इसमें ऐड करना पड़ेगा। पाँच और दो सात, ये तीन और ये दो, डेसिमल यहाँ पर बार है दो संख्याओं के ऊपर, बार के अलावा यहाँ पर दो, यहाँ पर भी दो, रिपीट हो गया, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तीन सौ छियालीस, नीचे दो अंक तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा, और नब्बे यानी कि एक तो नौ है तो एक के ऊपर बार लगेगा और इसके ऊपर बार नहीं लगेगा। अब बार के अलावा है चौंतीस, तो चौंतीस इसमें ऐड करना पड़ेगा। छः और चार दस, चार और तीन सात और एक आठ, और ये तीन, यहाँ पर डेसिमल और बार था एक के ऊपर। बार के अलावा यहाँ पर चौंतीस, बार के अलावा यहाँ पर अड़तीस, तो कितना अधिक है चार, चार इसमें ऐड करेंगे, चार ये आठ ये तीन, डेसिमल यहाँ पर बार एक के ऊपर, बार के अलावा अड़तीस, बार के अलावा अड़तीस, रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर। चार सौ पैंतीस डिवाइड में निन्यानवे यानी कि दो अंक, तो बार यहाँ पर लगेगा, निन्यानवे है तो दोनों के ऊपर बार, बार के अलावा चार है तो चार ऐड करना पड़ेगा, पाँच और चार नौ और ये तीन पॉइंट यहाँ पर ये चार, बार किसके ऊपर था दो के ऊपर, बार के अलावा चार है, बार के अलावा चार है, रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर हो जाएगा। छः हज़ार सात सौ नवासी डिवाइड में नौ सौ निन्यानवे, तीन अंक है यानी कि डेसिमल यहाँ पर लगेगा, डेसिमल के बाद तीन अंक है, नौ सौ निन्यानवे तो तीनों के ऊपर बारह, बार किसके ऊपर नहीं छः के ऊपर, तो इसको ऐड कर दो, नौ और छः पंद्रह, आठ और एक नौ, और ये सात ये छः, डेसिमल यहाँ पर और इसके ऊपर बारह, डेसिमल के अलावा छः, डेसिमल के अलावा छः, रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा। एक सौ अठानवे, आठ हज़ार छः सौ पचानवे डिवाइड में नौ सौ निन्यानवे, तो डेसिमल यहाँ पर लग जाएगा, इसको थोड़ा सा आठ हज़ार छः सौ पचानवे, नीचे नौ सौ निन्यानवे तीन अंक यानी कि डेसिमल यहाँ पर लगेगा, नौ सौ निन्यानवे तो तीनों के ऊपर बार, बार किसके ऊपर नहीं है आठ के ऊपर, तो आठ इसमें ऐड करो, आठ और पाँच तेरह, फिर नौ और एक दस, छः और एक सात, और यहाँ पर आठ, बार है तीन संख्याओं के ऊपर, डेसिमल के अलावा यहाँ पर आठ, यहाँ पर भी आठ, रिपीट हो गया, तो ये हमारा आंसर होगा। पाँच हज़ार चार सौ बासठ, यहाँ पर जो अंक है वो तीन है यानी कि डेसिमल यहाँ पर लगेगा, नौ सौ निन्यानवे है तीनों के ऊपर बारह आ जाएगा, बारह के अलावा पाँच है तो पाँच यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा, पाँच और दो सात, ये छः ये चार ये पाँच, यहाँ पर डेसिमल, और जो बारह है वो तीनों के ऊपर था, बारह के अलावा पाँच, बारह के अलावा पाँच, रिपीट होगा, ये हमारा आंसर होगा। छः हज़ार पाँच सौ सैंतीस नीचे नौ सौ निन्यानवे तो यहाँ पर डेसिमल लगेगा, डेसिमल के बाद तीन अंक और यहाँ पर भी तीन अंक है, नौ सौ निन्यानवे तो तीनों के ऊपर बारह, बारह के अलावा छः है तो छः यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा, सात और छः तेरह, तीन और एक चार, ये पाँच ये छः, और तीन के ऊपर बारह था, बारह के अलावा छः, बारह के अलावा छः, रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर होगा। अब चलते हैं दो सौ एक पर, नौ हज़ार चार सौ नवासी, नीचे तीन अंक हैं तो बार यहाँ पर लगेगा, और निन्यानवे यानी कि दो के ऊपर बार है, एक के ऊपर बार नहीं है, बार के अलावा चौरानवे है तो चौरानवे इसमें ऐड करना पड़ेगा, नौ और चार तेरह, नौ और आठ सत्रह और एक अठारह, और यहाँ पर चार और एक पाँच, यहाँ पर नौ, दशमलव यहाँ पर था और बार था दो संख्याओं के ऊपर। बार के अलावा चौरानवे, यहाँ पर पिचानवे, तो रिपीट तो हुआ नहीं, एक ज़्यादा है तो एक इसमें ऐड कर दो। तीन और एक चार, यहाँ पर आठ, ये पाँच और ये बार था दो संख्याओं के ऊपर। बार के अलावा पिचानवे, यहाँ पर भी पिचानवे रिपीट हो गया, ये हमारा आंसर हो जाएगा। पाँच हज़ार तीन सौ छप्पन, नीचे तीन अंक तो बार यहाँ पर लगेगा, निन्यानवे यानी कि दो के ऊपर बार, एक के ऊपर बार नहीं। बार के अलावा तिरपन है तो तिरपन इसमें ऐड करना पड़ेगा। छः और तीन नौ, पाँच और पाँच दस, तीन और एक चार, बार था दो संख्याओं के ऊपर, बार के अलावा तिरपन यहाँ पर चौवन, रिपीट नहीं हुआ, एक अधिक है तो एक ऐड करना पड़ेगा। नौ और एक दस, यहाँ पर ये एक और ये चार, ये पाँच, यहाँ पर दशमलव और यहाँ पर दो संख्याओं के ऊपर बार था, बार के अलावा चौवन, यहाँ पर भी चौवन, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा दो सौ तीन, दो तीन हज़ार दो सौ छियालीस, नीचे तीन अंक तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा, दो नौ है तो दो बार, बार के अलावा बत्तीस है तो बत्तीस ऐड करना पड़ेगा। छः और दो आठ, चार और तीन सात, ये दो ये तीन, दो के ऊपर बार है। बार के अलावा बत्तीस, यहाँ पर भी बत्तीस रिपीट हो गया तो ये आंसर हो जाएगा। दो हज़ार तीन सौ सत्तावन, नीचे तीन अंक है तो डेसिमल यहाँ पर लगेगा, दो के ऊपर बार क्योंकि निन्यानवे है, एक के ऊपर बार नहीं, बार के अलावा तेईस है तो तेईस इसमें ऐड करना पड़ेगा। सात और तीन दस, पाँच और दो सात और एक आठ, ये तीन ये दो, दो के ऊपर बार था, बार के अलावा तेईस, ये भी तेईस रिपीट हो गया तो आंसर सात हज़ार आठ सौ पैंतालीस, नीचे तीन अंक है तो यहाँ पर भी डेसिमल लगेगा, डेसिमल के बाद भी तीन अंक, एक के ऊपर बार है क्योंकि एक नौ है, दो के ऊपर बार नहीं है, बार के अलावा सात सौ चौरासी है तो सात सौ चौरासी को ऐड करना पड़ेगा। पाँच और चार नौ, आठ और चार बारह, आठ और सात पंद्रह और एक सोलह और सात और एक आठ, बार था एक के ऊपर यानी कि नौ के ऊपर, बार के अलावा सात सौ चौरासी यहाँ पर छः सौ बासठ, तो सेम तो है नहीं यानी कि रिपीट नहीं हुआ, कितना अधिक है ये इतना ऐड करना पड़ेगा। तो आठ सौ बासठ में से सात सौ चौरासी को माइनस करना, जो भी आंसर आए उसको इसमें ऐड करो, तो अधिक कितना है, बारह में से चार गए तो आठ, बचा यहाँ पर पाँच, पंद्रह में से आठ गया तो सात, यानी कि अठहत्तर अधिक है यहाँ पर, आठ चार बारह पंद्रह, आठ चार बारह, ठीक है, अठहत्तर अधिक है तो अठहत्तर इसमें ऐड करेंगे, ये हो जाएगा सत्रह, सात और दो नौ और एक दस, छः और एक सात, बार था एक के ऊपर, बार के अलावा आठ सौ बासठ यहाँ पर आठ सौ सत्तर, कितना अधिक है ये, आठ अधिक है तो आठ इसमें ऐड करना पड़ेगा। आठ और सात पंद्रह, एक, यहाँ पर सात, ये आठ, बार एक के ऊपर था। बार के अलावा आठ सौ सत्तर, यहाँ पर आठ सौ इकहत्तर, कितना अधिक है? एक, तो एक इसमें ऐड करना पड़ेगा, यानी कि आठ पॉइंट सात एक पाँच, पाँच के ऊपर बार था, एक अधिक था तो एक ऐड करना पड़ेगा, पाँच और एक छः, एक सात आठ, यहाँ पर पॉइंट इसके ऊपर बार, बार के अलावा आठ सौ इकहत्तर, बार के अलावा आठ सौ इकहत्तर रिपीट हो गया, तो ये हमारा आंसर होगा। चौदह सौ सत्तावन, नीचे अंक कितने हैं? तीन, तो पॉइंट यहाँ पर लगेगा, और एक नौ है तो एक के ऊपर बारह आएगा, बारह के अलावा एक सौ पैंतालीस है तो एक सौ पैंतालीस ऐड करना पड़ेगा। सात और पाँच बारह, पाँच और चार नौ और एक दस, चार और एक पाँच और एक छः और ये एक, बार था एक के ऊपर, बार के अलावा एक सौ पैंतालीस, बार के अलावा एक सौ साठ, तो कितना अधिक है ये? पंद्रह अधिक है, तो पंद्रह ऐड करना पड़ेगा। पाँच और दो सात, ये एक, ये छः, ये एक, बार था एक के ऊपर, तो बार के अलावा एक सौ साठ, बार के अलावा एक सौ इकसठ, एक अधिक अभी भी, तो एक और ऐड करना पड़ेगा। छः और एक, सॉरी सात और एक, ये एक है, सात और एक आठ हो जाएगा, यहाँ पर लिख देता हूँ, ये एक, ये छः, ये एक, यहाँ पर बार एक के ऊपर बार, सॉरी ये पॉइंट और एक के ऊपर बार था तो ये बार, बार के अलावा एक सौ इकसठ, बार के अलावा एक सौ इकसठ रिपीट हो गया, तो ये हमारा आंसर। दो सौ सात, सात हज़ार छः सौ पैंतीस, यहाँ पर है तीन अंक, तो पॉइंट यहाँ पर लगेगा, और एक नौ है तो एक के ऊपर बार, बार के अलावा सात सौ तिरसठ, सात सौ तिरसठ ऐड करना पड़ेगा। पाँच और तीन आठ, सात, सॉरी छः और तीन नौ, सात और छः तेरह, सात और एक आठ, बार है एक के ऊपर, बार के अलावा सात सौ तिरसठ, यहाँ पर आठ सौ उनतालीस, कितना अधिक है? नौ में से तीन माइनस करेंगे छः, तेरह में से छः माइनस करेंगे सात, तो छिहत्तर अधिक है, छिहत्तर इसमें ऐड कर देते हैं। आठ और छः चौदह, नौ और सात सोलह और एक सत्रह, तीन और एक चार, ये आठ, बार है एक के ऊपर, बार के अलावा आठ सौ उनतालीस, यहाँ पर आठ सौ सैंतालीस, कितना अधिक है ये? आठ अधिक है, तो आठ इसमें ऐड करना पड़ेगा। आठ और चार बारह, सात और एक आठ, चार ये आठ, बार एक के ऊपर, बार के अलावा आठ सौ सैंतालीस, बार के अलावा आठ सौ अड़तालीस, तो एक अधिक है अभी भी, एक इसमें ऐड करना पड़ेगा, यानी कि eight point four eight two इसके ऊपर बार, और ये एक अधिक आया था तो एक इसमें जोड़ देते हैं, दो और एक तीन, ये आठ, ये चार, ये आठ, एक के ऊपर बार था, बार के अलावा आठ सौ अड़तालीस, बार के अलावा आठ सौ अड़तालीस, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। दो सौ आठ, चार हज़ार सात सौ निन्यानवे, नीचे कितना है? नौ सौ, यानी कि तीन अंक हैं, तो पॉइंट यहाँ पर लगेगा, एक नौ है तो एक के ऊपर बारह हो जाएगा। बार के अलावा चार सौ उनासी, चार सौ उनासी को इसमें ऐड करके देखना, फिर जो संख्या है उसमें देखना कितना अधिक है, उतने ही ऐड करते जाना जब तक रिपीट ना हो, तो इसको आप सोल्व करके देखना। दो सौ नौ। अब यहाँ पर देखो, अब पीछे जितने भी क्वेश्चंस किए थे उसमें डेसिमल के बाद वाली संख्याओं पर, अंकों पर जो बार था, लेकिन यहाँ पर पहले ही बार दे रखा है, तो इसका मतलब क्या है, तो पॉइंट से पहले कोई अंक है और उसके ऊपर बार है, इसका मतलब वो अंक माइनस का है। पाँच के ऊपर बार है तो यहाँ पर पाँच ये माइनस का होगा, माइनस का पाँच। और जो पॉइंट के बाद है यानी कि जीरो प्लस में जीरो पॉइंट सिक्स एट, इसको ऐसे लिखेंगे, जिसके ऊपर बार है वो तो माइनस का हो जाएगा और पॉइंट सिक्स एट है तो इसको लिख देंगे जीरो पॉइंट सिक्स एट और ये प्लस का होगा। अब आपको जोड़ना तो आता ही होगा, एक संख्या प्लस की है एक माइनस की है तो ये माइनस होंगी और साइन हमेशा बड़ी संख्या का। तो पाँच में से माइनस करना है जीरो पॉइंट सिक्स एट, तो पाँच को पाँच पॉइंट जीरो जीरो लिख सकते हैं और पॉइंट के नीचे पॉइंट माइनस करना हो या फिर जोड़ना हो सिक्स एट, इसको माइनस कर लो। अब तो दस में से आठ गया तो दो बचा नौ, नौ में से छः गए तो तीन, यहाँ पर बचा चार, तो चार पॉइंट तीन दो और बड़ी संख्या पाँच थी यानी कि साइन माइनस का आएगा तो माइनस का चार पॉइंट तीन दो, ये इसका आंसर होगा। अब आप डेसिमल हटा सकते हो, चार सौ बत्तीस डेसिमल की जगह पर एक, इसके बाद दो अंक है तो दो जीरो और ये माइनस का, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसको कैंसिल करना चाहो तो कैंसिल भी कर सकते हो। आठ के ऊपर बार तो माइनस का आठ होगा और प्लस में जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, अब इसको माइनस कर लेना तो छः और चार यानी कि तो आएगा चार और छः और तीन, ये तीन और यहाँ पर सात, तो ये माइनस का आएगा। डेसिमल हटाना चाहो तो तीन सौ चौंतीस डिवाइड में डेसिमल की जगह एक, इसके बाद दो अंक है तो माइनस का ये नीचे आ जाएगा सौ और ये माइनस की होगी, तो ये हमारा आंसर होगा। इसको माइनस कर लेना ऐसे ही, ऐसे समझ नहीं आए डायरेक्ट। डायरेक्ट कैसे करते हैं, जो इकाई का अंक होता है उसका जोड़ जीरो होना चाहिए और बाकी का नौ होना चाहिए। दो सौ ग्यारह तो माइनस का नौ प्लस में जीरो पॉइंट फोर सेवन, नौ में से इसको माइनस करना है तो सात तीन दस यानी कि तीन आएगा और चार और पाँच नौ तो ये पाँच आएगा और ये आठ हो जाएगा, तो माइनस का आठ पॉइंट पाँच तीन तो आठ सौ तिरपन डिवाइड में सौ और ये माइनस का, तो ये हमारा आंसर होगा। माइनस का ग्यारह प्लस का जीरो पॉइंट सात छः, तो ग्यारह में से इसको माइनस करना है तो छः और चार दस, सात और दो नौ और ये दस माइनस का, तो ये हमारा आंसर होगा। डेसिमल हटाना चाहो तो एक हज़ार चौबीस डिवाइड में सौ और वो भी माइनस का। दो सौ तेरह, दो के ऊपर बार तो माइनस का दो प्लस में जीरो पॉइंट थ्री फोर, चार और छः दस, तीन और छः नौ और ये हो जाएगा पॉइंट एक, ये हमारा आंसर होगा एक सौ छियासठ डिवाइड में सौ, वो भी माइनस का, माइनस का सात प्लस में जीरो पॉइंट फाइव एट, इसको माइनस करोगे तो आठ और दो दस, पाँच और चार नौ, तो ये हमारा आंसर होगा छः सौ बयालीस डिवाइड में सौ।
नौ हज़ार चार सौ, सॉरी बार है नौ के ऊपर तो माइनस का नौ प्लस में zero point four five six, इसको माइनस करोगे तो छः और चार दस, पाँच और चार नौ, चार और पाँच नौ, और यहाँ पर ये आठ, ये माइनस का, तो ये हमारा आंसर होगा। डेसिमल हटाएंगे तो आठ हज़ार पाँच सौ चवालीस डिवाइड में एक हज़ार माइनस का, माइनस का पाँच plus zero point four five five minus करेंगे तो पाँच और पाँच दस, पाँच और चार नौ, चार और पाँच नौ, और ये चार माइनस का, तो चार हज़ार पाँच सौ पैंतालीस डिवाइड में हज़ार माइनस का, माइनस का चार प्लस में जीरो पॉइंट चार छः आठ, तो माइनस करेंगे आठ और दो दस, छः और तीन नौ, चार और पाँच नौ, ये तीन, तो तीन हज़ार पाँच सौ बत्तीस डिवाइड में एक हज़ार माइनस का, माइनस का छः प्लस में zero point four six four minus करेंगे तो सात और तीन दस, छः और तीन नौ, पाँच और चार नौ, और ये पाँच, तो पाँच हज़ार पाँच सौ तैंतीस डिवाइड में एक हज़ार माइनस का, माइनस सात प्लस में zero point five seven four minus करेंगे तो चार और छः दस, सात और दो नौ, पाँच और चार नौ, ये छः, तो छः हज़ार चार सौ छब्बीस डिवाइड में एक हज़ार माइनस का, माइनस का नौ प्लस में जीरो पॉइंट दो पाँच आठ, इसको माइनस करोगे तो आठ और दो दस, पाँच और चार नौ और सात और दो नौ, ये आठ माइनस का आठ हज़ार सात सौ बयालीस डिवाइड में एक हज़ार और ये भी माइनस का। तो ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। अगर किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो Telegram group को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी।